मानवीयतापूर्ण जीवन में सतर्कता पूर्ण होता है, दिव्य मानवीयतापूर्ण जीवन में सजगता परिपूर्ण होता है। सतर्कता को पूर्व के अध्याय में हम देखे थे कि वहाँ पर अखंडता, अभयता, सामाजिकता तथा प्रबुद्धता के रूप में हमने सतर्कता को पहचाना है है ना। तो मानवीयतापूर्ण जीवन में सतर्कता पूर्ण होता है कि क्या तात्पर्य है? जागृति के क्रम में, अध्ययन के क्रम में हम मानवीयता मानवीयता योग्य, मानवीयतापूर्ण दृष्टि विषय तथा स्वभाव, दृष्टि मतलब न्याय, धर्म, सत्य, न्याय न्याय, धर्माधर्म, सत्यासत्य दृष्टियों का साक्षात्कार कर लेना, जीवन का साक्षात्कार कर लेना, जीवन विकसित चेतना का साक्षात्कार कर लेना, साथ में जागृत आचरण को धीरता, वीरता, उदारता के रूप में स्वीकार लेना, उसके अनुसार जी लेना तथा वित्तेषणा, पुत्तेषणा, लोकेशना के स्वरूप का ज्ञान होना और उसमें जी लेना, ये होने से हमको सतर्कता का ज्ञान होता है। या या हम पाते हैं या हम पाएँगे कि ये मुझमें सतर्कता है, है ना, और इसको अभी प्रमाणित करना शेष रहता है, जो अनुभव मूलक विधि से ही प्रमाणित होता है। आगे यही सतर्कता जाके सतर्कता पूर्ण हो जाता है, है ना, ये सत्य बोध के साथ हो जाता है। सतर्कता पूर्णता के साथ सजगता का परिचय होता है तथा आचरण पूर्णता में सजगता की भी पूर्णता हो जाती है। इसको फिर दिव्य मानवीयता का ज्ञान कह रहे हैं और आगे अनुभव के बाद फिर इस दिव्य मानवीयता को हम प्रमाणित करते हैं। वो आवश्यकता के अनुसार वरीयता क्रम में वो पूरा होता है। पहले मानव चेतना प्रमाणित होता है, अनुभव के बाद फिर देव चेतना प्रमाणित होता है, फिर दिव्य चेतना प्रमाणित होता है। तो ये जो प्रथम लाइन है, पहले इसका ज्ञान होता है इन स्थितियों का, उसके बाद उसका प्रमाण होता है। इसको हम इस रूप से समझ सकते हैं। दोनों विधियों से हमको इसको देखना पड़ेगा। आगे समाधान पूर्वक के समाधानगामी तर्क की सतर्कता है। देखिए, समाधान के साथ जो तर्क होता है, जो विचार होता है, तर्क का मतलब पहले जब जब मैं पहली बार इसको पढ़ा था ऐसा लग रहा था कि हम दूसरे को समझाने के अर्थ में जो तर्क का प्रयोग करते हैं ये फिर सतर्कता के रूप में देखा जा सकता है, परंतु तर्क में या विचार का जो मुद्दा है वो केवल समझाने के अर्थ में नहीं है, वो व्यवहार के अर्थ में है, है ना, वो चरित्र को पूरा करने के रूप में है, आचरण के रूप में है। इन सभी में समाधानगामी तर्क का हो जाना मतलब न्यायपूर्ण विचार का हो जाना या समाधानपूर्ण विचार का हो जाना, इसी को फिर हम सतर्कता कह रहे हैं, है ना। तो ये वृत्ति में पाई जाती है, चित्त और वृत्ति के योग फल में हम इसको देख सकते हैं। तो समाधान के साथ जब ऐसे विचार का नियोजन होता है या समाधान प्रस्तुत करने के लिए या समाधान उपलब्ध कराने के लिए या प्राप्त करने के लिए जब होता है, तब उसको सतर्कता संज्ञा है। आगे, निर्भ्रमता ही सतर्कता एवं सजगता है। तो निर्भ्रम किसको होना है? अंततः फिर पूरे ही जीवन को होना है। और बहुत प्रिसाइसली यदि देखेंगे इस लाइन में फिर बुद्धि को इंगित कर रहे हैं, है ना। बुद्धि का निर्भ्रम अवस्था मतलब आत्मविमुख बुद्धि से लेकर आत्मसमुख बुद्धि जब हो जाता है तब सतर्कता तथा सजगता दोनों ही पाया जाता है। ये निर्भ्रमता ही जागृति है। तो ये जागृति किसका हुआ? बुद्धि जागृत हुआ किसके प्रति? व्यापक वस्तु के प्रति, स्वयं के प्रति तथा आत्मा के होने के प्रति स्वबोध के रूप में बुद्धि जागृत हुआ। आगे जाके फिर आगे जाके का मतलब इसके बाद की जो क्रिया है वो अनुभव में जागृति के रूप में है। फिर ये पूर्ण रूप से निर्भ्रमता होगी, फिर इस सम्मिलित क्रिया को फिर जागृति तथा जागृति पूर्णता के नाम से संबोधित किया गया है। ठीक है, ये सतर्कता और सतर्कता हो गया। साथ में आगे ये फ़ोन इसीलिए चालू रखा हूँ आज क्योंकि ये सिग्नल यदि हो गया तो कोई फ़ोन करके बता दें, कई बार यहाँ फ्रीज हो जाता है और ही कोई कर रहा है। ठीक है, आगे कहाँ है, हम्म। विकास अनुक्रम में श्रम गति परिणाम प्रसिद्ध है, ये तो क्लियर है। विकास क्रम तथा जागृति क्रम जागृति के रूप में गंतव्य के लिए गति, विश्राम के लिए श्रम, अमरत्व के लिए परिणाम स्पष्ट है। तो परमाणु में जो भी परिणाम हो रहा है वो गठन पूर्णता के लिए है। इसका ये मतलब नहीं कि प्रत्येक परमाणु गठन पूर्ण होकर ही रहेगा, परंतु उस दिशा में वो क्रियाशील है, है ना, क्योंकि सहअस्तित्व नित्य प्रभावी है तो चारों अवस्थाएँ बने ही रहेंगे, सारे परमाणु मिलकर गठन पूर्ण हो जाएँगे, ऐसे कल्पना दौड़ता है, मगर ऐसा अस्तित्व में सत्ताई होता नहीं। आगे विश्राम के लिए श्रम, तो हमारे में जो भी श्रम है, जैसे मैं आज के दिन अपना यदि देखूँ तो मेरा जो श्रम है ये मात्र विश्राम के लिए ही है और उसके बाद जो है गति जो है वो गंतव्य के लिए हो जाता है। आगे गठन क्रिया एवं आचरण पूर्णता पर्यंत श्रम का अभाव नहीं है, है ना। तो श्रम का विश्राम की स्थिति क्रिया पूर्णता के साथ का है, परंतु पूर्ण विश्राम फिर आचरण पूर्णता के साथ ही है, वही गति का गंतव्य है, है ना। तो उसी को फिर पूर्ण विश्राम कह रहे हैं। इसीलिए फिर कह रहे हैं कि गठन क्रिया एवं आचरण पूर्णता पर्यंत श्रम का अभाव नहीं है। तो गठन पूर्णता होने तक, है ना, संपूर्ण अपूर्णता की स्थिति परमाणु के गठन के संरचना में पूर्णता की स्थिति को पाने के लिए परमाणु में श्रम, जड़ परमाणु में श्रम पाया जाता है। एक बार गठन पूर्ण चैतन्य परमाणु बन गया, उसके बाद श्रम का विश्राम और जागृति के लिए उसमें संपूर्ण श्रम पाया जाता है। और श्रम के विश्राम के ज्ञान तथा आचरण होने के बाद गति के गंतव्य के रूप में पूर्ण विश्राम के रूप में तथा प्रमाणित करने के अर्थ में फिर सारा जो है श्रम को पाया जाता है, ये गति के गंतव्य के रूप में है। आगे रासायनिक सीमा से मुक्ति गठन पूर्णता से क्लियर है। तो रासायनिक सीमा से, भौतिक रासायनिक सीमा से मुक्त हो जाना ही गठन पूर्णता। अमानवीयता से मुक्ति क्रिया पूर्णता से, ऐषणाओं से मुक्ता से चरितार्थ होता है, ठीक है ना। तो ये यदि देखेंगे तो अमानवीयता से मुक्ति क्रिया पूर्णता से क्या मतलब है, ऊपर जो हम सतर्कता फर्स्ट वाला जो लाइन है इसी चैप्टर में ऊपर ही लिखा है, मानवीयतापूर्ण जीवन में सतर्कता पूर्ण होता है। तो अध्ययन के क्रम में एक समय में हम अमानवीयता से मुक्त होंगे ही, है ना, तभी आगे जाके अनुभव की संभावना बनती है। हम दीनता हीनता क्रूरता तथा परधन <laughs> नारी और झूठ बोलने में या चोरी करने में या चोरी करके झूठ बोलने में यदि लगे रहेंगे तो अनुभव होने की तो संभावना है नहीं, ऐसी मेरी स्वीकृति है।
किसी को हो जाता होगा तो ठीक है, परंतु मुझे तो नहीं लगता है ऐसा संभावना होना चाहिए, क्योंकि अस्तित्व में जो भी जागृति क्रम और जागृति होने की जो श्रृंखला है ये क्रमबद्ध है, ये भी लिखा है, है ना। तो अमानवीयता से मानवीयता का ज्ञान, मानवीयता से देव मानवीयता का ज्ञान, देव मानवीयता से दिव्य मानवीयता में ज्ञानपूर्ण होना तथा फिर क्रमशः मानवीयता, देव मानवीयता तथा दिव्य मानवीयता का प्रमाणित होना। तो एक क्रम में ज्ञान होना, दूसरे क्रम में उसको प्रमाणित करना, ये एक श्रृंखलाबद्ध विधि से हम आ, समझ सकते हैं इस दर्शन के माध्यम से। तो इसमें अमानवीयता से मुक्ति जो है क्रियापूर्णता का मतलब है कि अमानवीय दृष्टि विषय स्वभाव, इसका मतलब प्रिया प्रिय हिताहित लाभालाभ, तीनों ऐषणाओं में तीनों ये चारों विषय में आसक्ति तथा दीनता हीनता क्रूरता पूर्वक स्वभाव, उसके बाद है ना झूठ बोल, कर्तव्य दायित्वहीनता और निंदा करना, ये बहुत सारी जो बाकी जो चीजें हैं इनसे मुक्त हो जाना और मानवीयता के ज्ञान तथा आचरण तथा उसके प्रवृत्ति से युक्त हो जाना, इससे क्रियापूर्ण क्रियापूर्णता के का ज्ञान का परिचय या उसकी प्रतीति हमको सर्वप्रथम होती है। इस स्थिति में ऐषणाओं में प्रवृत्ति बनी ही रहती है, ये व्यवस्था के अर्थ में और परिवार व्यवस्था में जीने के अर्थ में बना ही रहता है, पुत्रेषणा, वित्तेषणा और लोकेशना के रूप में। पुत्रेषणा, वित्तेषणा तथा लोकेशना में जीते हुए ये क्रमशः पुत्रेषणा का, वित्तेषणा का तृप्त होना, उसके बाद पुत्रेषणा का तृप्त होना, उसके बाद लोकेशना का तृप्त होना, यही ऐषणाओं से मुक्ति की बात है। ऐसा होने से फिर जीवन में अनुभव तथा आचरण पूर्णता का ज्ञान भी पूरा हो जाता है। आगे जाके फिर वो आचरण में आता है, वही चरितार्थ होने का मतलब है। आचरण पूर्णता ही जीवन सहज प्रतिष्ठा है। तो ये इसी को फिर जीवन की प्रतिष्ठा कह रहे हैं, यही जीवन में चरितार्थता की बात है, है ना। तो ये वाली बात हम यहाँ पर ऐसे देख सकते हैं। आगे, देव मानवीयतापूर्ण जीवन में क्रियापूर्णता पर अधिकार तथा वित्तेषणा पुत्रेषणा से मुक्ति एवं सजगता की प्रतीति पाई जाती है। तो ये देव मानवीयतापूर्ण जीवन से संबंधित जो भी हमको ज्ञान, उसके दृष्टि विषय स्वभाव तथा उस चेतना का जो ज्ञान होता है, है ना, पर अधिकार मतलब न्याय धर्म सत्य जो दृष्टि है, धीरता वीरता उदारता पर अधिकार आ जाता है, तथा वित्तेषणा तथा पुत्रेषणा से मुक्ति मतलब हमारे में वो वृत्ति के रूप में नहीं रह जाता है, उसको हम करके तृप्त हो, हुए रहते हैं, एवं लोकेशना बना ही रहता है, एवं सजगता की प्रतीति पाई जाती है, है ना। क्योंकि ये जो सजगता है ये मैंने कहा था बुद्धि और आत्मा के योगफल में हम सजगता को देख सकते हैं, या चित्त और बुद्धि के योगफल में, परंतु उसमें बुद्धि और आत्मा का पुट रहता ही है। तो इसकी प्रतीति पाई जाती है और इसी का आगे जाके देव मानवीयता का प्रमाण प्रस्तुत करने में ये क्रियापूर्णता पर अधिकार का भी प्रमाण प्रस्तुत हो जाता है। यह अनुभव मूलक विधि से ही संभव होता है। वित्तेषणा पुत्रेषणा से मुक्त होने का भी प्रमाण हम प्रस्तुत कर पाते हैं और लोकेशना सहित जीने का प्रमाण प्रस्तुत कर पाते हैं तथा सजगता की प्रतीति को हम दर्शा पाते हैं। ये देव मानवीयता के प्रमाण, अनुभव मूलक प्रमाण, जब देव चेतना का प्रमाण है उस रूप में हम इसको देख सकते हैं। यदि हम इसको समझने जाएं तो आ, मैंने शायद अभ्यास दर्शन वाले सत्र में एक बार इसको रखा था कि जैसे पूज्य Nagrajji है ना, बाबा जी के नाम से जिनको हम लोग बुलाते रहे, पहले से कोई बुलाता रहा इसीलिए मैं भी बाबा जी बोलने लग गया, <laughs> ठीक है। तो वो किसी ने बताया कि पहले कुछ वो होता है, क्या है, महाराज जी होते हैं और महाराज जी से बड़े जो स्तर होता है उसको बाबा जी कहते हैं। कुछ वहाँ की जो स्थानीय बोली है अमरकंटक की, वहाँ से नाम बना है बाबा जी। आ, बाकी लोगों ने ही उनको बाबा जी का <laughs> नाम दिया ना, वो स्वयं अपने को बाबा जी मुझे नहीं लगता है नाम दिए होंगे, है ना। तो आम, तो इसमें यदि देखेंगे तो मैंने ये कहा था कि दिव्य मानवीयता का ज्ञान और दिव्य मानवीयता को आ, आ, प्रबोधित और उद्बोधित करते हुए कि दिव्य चेतना क्या है, इसको जिस व्यक्ति ने परिभाषित किया और स्थापित किया वो स्वयं दिव्य चेतना से संपन्न होंगे ही और थे ही, ये तो हमको स्वीकारना बनता ही है। इसके रहते हुए उन्होंने बार बार इसको, इस बात को दोहराया और इशारा किया कि हमारे वस्तु के साथ हमारा नाम तुम लोग ले रहे हो कि नहीं, हमारे पुस्तक के साथ हमारा नाम तुम लोग ले रहे हो कि नहीं, तुम जब भी प्रस्तुत होते हो इसका मूल स्रोत क्या है इसको तुम बताते हो कि नहीं। तो इस बात को यदि देखेंगे इसकी दो संभावना बन सकती है, या तो उनमें नाम की प्यास अभी भी बनी हुई है या नाम की प्यास नहीं बनी हुई है परंतु उसका कोई प्रयोजन है और उस प्रयोजन के अर्थ में वो अपने नाम का प्रयोग कर रहे हैं, है ना। तो उनका नाम नागराज नहीं होता, नारायण स्वामी होता या कृष्ण स्वामी होता तो कृष्ण स्वामी बोलते। तो जो भी नाम है वो स्रोत है, तो उनके अनुसार इसको, इसको मतलब इस वस्तु को, मध्यस्थ दर्शन सहअस्तित्ववाद को धरती पर लोकव्यापीकरण करने के लिए इसके मूल स्रोत को की ओर मनुष्य को इशारा करना नितांत आवश्यक है, है ना। और इसके बिना नहीं तो भटकने की पूरी संभावना रहती है। जो आदमी बोल रहा है वो स्वयं भी भटक सकता है। एक बार मुझे अच्छे से याद है, 2007-8 की बात होगी, मैं उनसे कोई कुछ पूछता रहा साक्षात्कार और बुद्धि को लेकर, तो उन्होंने मुझे टोका और कहा ये बोलो कि मध्यस्थ दर्शन से मैंने जो सुना उसके अनुसार। तब मैं, मुझे, मुझमें एक नई चीज उस दिन आई कि ये जो भी मैं बोल रहा हूँ वो भी तो इन्हीं से सुन के बोल रहा हूँ, ये यदि नहीं सुनता तो ये नया, नया ये वाक्य ही नहीं बनता, है ना। जागृति शब्द ही हमारे खोपड़ी में उपस्थित ही नहीं होता। जो भी हम बोल रहे हैं वो यहीं से मिला, उसी को लेकर हम बोल रहे हैं। ये इसीलिए भी आवश्यक बनता है यहाँ पर। आ, हम लोकेशना की चर्चा में थोड़े से चले गए, आ, क्योंकि एक बार हमारे एक मित्र अक्टूबर 2007 में हम लोग अमरकंटक में साथ में थे, तो मैंने ये देखा कि इसी मानव, देव मानव और दिव्य मानव को लेकर जो बात है उसको लेकर वो स्वयं Nagrajji से ही बहस कर, करने लग गया। हमारा मित्र ही है, है ना। तो मुझे देखकर काफी आश्चर्य हुआ कि ये व्यक्ति उन्हीं के दर्शन को पढ़ के उन्हीं को समझाने जा रहा है। <laughs> तो काफी एक आयरॉनिकल स्थिति, आप है ना, मेरे ही चैप्टर को पढ़ के कोई आदमी मुझसे ही उस चैप्टर के बारे में बहस कर ले, ये एक, तो ये भी झेलाऊ कार्यक्रम ही है एक प्रकार से, जागृति में धीरता वीरता पूर्वक प्रस्तुत होना। बट कुल मिलाकर देव मानवीयता का ज्ञान होना तथा उसको प्रमाणित करने में हम इससे भेद समझ सकते हैं। तो प्रमाणित करने के क्रम में पुत्रेषणा वित्तेषणा लोकेशना तृप्त हुआ रहता है आवश्यकता के रूप में, उसको आगे प्रमाणित करना शेष रहता है। उसके पहले हमारे में वो एक आवश्यकता के रूप में, एक प्रवृत्ति के रूप में, एक कामना के रूप में बना रहता है, ऐसा हम इसको मान सकते हैं। मैंने पहले भी कहा, ये मैं जो भी ये प्रस्तुत कर रहा हूँ ये मेरा अनुभव के बारे में तथा इन वाक्यों के बारे में आज के दिन जो भी 6-7 जून हुआ है 2020 के दिन पर्यंत का अनुमान है, इस पर आप सोच सकते हैं। ये परस्पर विचार विमर्श के अर्थ में है, इसको आप प्रामाणिक प्रस्तुति ना माने। आगे, अभ्युदय पूर्वक ही गंतव्य आचरण में पूर्णता प्रत्यक्ष है। तो सर्वतोमुखी समाधान पूर्वक ही गंतव्य तथा आचरण में पूर्णता प्रत्यक्ष है। इसका मतलब पहले सर्वतोमुखी समाधान या समाधान का होना आवश्यक है, उसके बाद वो सर्वतोमुखी समाधान पूर्वक हम गंतव्य तथा आचरण पूर्णता में प्रत्यक्ष होंगे। यही जीवन मुक्ति, सजगता, परमानंद तथा दिव्य मानवीयता है। तो दिव्य मानवीयता का ज्ञान आचरण पूर्णता में पूरा होता है। तो जीवन मुक्ति का मतलब क्या है, सजगता या परम सजगता का मतलब क्या है, परमानंद से संपन्न होना, ये अनुभव के साथ पूरा हो जाता है। आगे तो देव चेतना, मानव चेतना, दिव्य चेतना, है ना, तीनों चेतनाओं का दृष्टा हम बन जाते हैं अनुभव के स्थिति, अनुभव की अवस्था में। आगे फिर इसको वरीयता क्रम में श्रेष्ठता के अनुसार पारी पारी से उसको प्रमाणित करते हैं, और वो प्रमाणित करने के क्रम में मैंने आपको एक अनुस्मरण भी अभी बताया। आगे गति की गुणात्मक संक्रमण क्रिया ही अभ्युदय है। ठीक, तो सर्वतोमुखी समाधान किसको कह रहे हैं? चैतन्य इकाई में जो गुणात्मक संक्रमण क्रिया है इसको फिर अभ्युदय कह रहे हैं। तो गुणात्मक परिवर्तन के साथ वो परिवर्तन जो है संक्रमण में पहुँच जाना, मतलब इससे अभी वो पीछे नहीं हटेगा, इस प्रकार की स्थिति में पहुँच जाना, इसको फिर अभ्युदय या सर्वतोमुखी समाधान कह रहे हैं। यही सर्वतोमुखी समाधान एवं जागृति पूर्णता है, है ना। तो ये जो आचरण पूर्णता में संक्रमित हो जाना, सर्वतोमुखी समाधान संपन्न हो जाना, इसको फिर जागृति पूर्णता की स्थिति कह रहे हैं। आगे फिर इसको प्रमाणित करना शेष बना रहता है। आगे आ रहा है?
परिणाम ही क्रम से गठन पूर्णता, अमरत्व, अस्तित्व, चैतन्य, जीने की आशा एवं प्रवृत्तियों के रूप में। तो यहाँ पर देखिए परिणाम का मतलब है मात्रात्मक परिणाम, उसके बाद गुणात्मक परिणाम। परिणाम शब्द दो अर्थों में आया है। तो मात्रात्मक परिणाम पूर्वक क्रम से गठन पूर्णता होता है, उसे अमरत्व सिद्ध होता है। यही जीवन तथा चैतन्य इकाई है, जीवन परमाणु है, उससे ये चैतन्य का अस्तित्व सिद्ध होता है, है ना। और जड़ का भी अस्तित्व सिद्ध होता है, क्योंकि अस्तित्व है का मतलब है कि कोई परिणाम है, तभी हम किसी भी इकाई के अस्तित्व को अमरत्व के साथ चैतन्य होने की स्वीकृति होती है। उसके बाद जीने की आशा जो है परिणाम पूर्वक ही होता है। इसका क्या मतलब हुआ कि ये को, ये एक प्रकार से जीवन में ही परिवर्तन के रूप में हमको समझना पड़ेगा, परंतु ये गुणात्मक परिवर्तन के रूप में है। और जीने की आशा यदि देखेंगे जी, जीवों में कैसे व्यक्त होता है, वो शरीर के माध्यम से व्यक्त होता है। तो जीवन जो है शरीर के माध्यम से जीना चाहता है, क्योंकि अपने आप को शरीर माने ही रहता है। शरीर के माध्यम से के, से जीने में परिणाम निहित रहता है उसमें। तो इस रूप से हम इस वाक्य को समझ सकते हैं। तथा प्रवृत्तियों के रूप में प्रकट है, है ना। तो ये जो प्रवृत्तियां हैं यदि हम देखेंगे संवेदना मूलक प्रवृत्तियों के रूप में इसको समझना पड़ेगा। आगे, वस्तु स्थिति सत्य, वस्तुगत सत्य तथा स्थिति सत्य के प्रति संदिग्धता ही भ्रम है, जो जो जागृति में अपूर्णता है। तो सर्वप्रथम वस्तु स्थिति सत्य के प्रति संदिग्धता, मतलब ये लैपटॉप है तो ये है कि नहीं है, है ना, इस पर प्रश्न चिन्ह लग जाना। क्यों? क्योंकि मैं जब सपना देख रहा था उसमें भी मुझे लैपटॉप दिखा, परंतु सपने में तो लैपटॉप कुछ था ही नहीं है कि मैं अभी भी सपना देख सकता हूँ, देख रहा हूँ, ऐसा भी हम मान सकते हैं। ये इसको लेकर मुझे लगता है बौद्ध धर्म में जहाँ तक मैंने थोड़ा सा पढ़ा है, बौद्ध विचार में बहुत सारी इस इस मुद्दे को लेकर बहुत सारे तर्क प्रस्तुत किए गए। कई वाद हैं उसमें, स्वतंत्रतावाद है और स्वतंत्र शून्यवाद है, हाँ, तो और वेदांत में भी इस इन तर्कों को लेकर चला है। जैसे सांप और है ना रस्सी को देखना और उसी सांप और सपने में देखना, इस इसमें अंतर क्या हो जाएगा। तो इसी इसीलिए इसके कल हमने देखा था एक अध्याय में देखा था कि जागृत अवस्था के तुलना में में ही स्वप्न तथा सुषुप्ति की गणनाएं हैं। तो the reference point is the waking state, है ना। तो जो वेकिंग स्टेट है इस रेफरेंस पॉइंट के साथ ही बाकी के गणनाएं हैं, उसको देखकर इस पर हम प्रश्न चिन्ह लगा जाएंगे तो दिक्कत आएगी। ये सर्वप्रथम भ्रम। भ्रम दूसरे स्तर का क्या होगा? वस्तुगत सत्य पर भ्रम, है ना। तो रूप और गुण दिखा परंतु स्वभाव धर्म है या नहीं है, इस पर प्रश्न चिन्ह लगना। तो धर्म नहीं है का मतलब वही है जहां आधुनिक विज्ञान अभी पहुंच रहा है कि मूल में इकाई है भी कि नहीं है, कि ऊर्जा ही इकाई के रूप में प्रकट हो रहा है। तो फाइनली एनर्जी और मैटर, है ना, और पार्टिकल और वेव में भेद नहीं कर पाना, वहां पर हम पहुंच गए हैं। इसका मूल कारण है स्वभाव और धर्म के प्रति निर्भ्रम नहीं हो पाना।
और अंततः स्थिति सत्य के प्रति संदिग्धता। तो स्थिति सत्य के प्रति संदिग्धता में तीन बिंदु आ जाते हैं। एक तो व्यापक वस्तु है या नहीं है, इस व्यापक वस्तु में फिर इकाई है या नहीं है, वो इकाई में भी फिर जड़ इकाई है या नहीं है, फिर इकाई, जड़ इकाई, चैतन्य इकाई तथा व्यापक वस्तु के बीच में जो संबंध है वो कैसा है, इतने को लेकर संदिग्धता हो सकती है। तो ये क्रमशः वस्तु स्थिति में कुछ भ्रम स्पष्टता होने से कुछ भ्रम छूट जाता है है ना। हाँ, तो हम आ, मतलब एक एक संभावना के रूप में हम मान सकते हैं कि जैसे मध्य दर्शन के अध्ययन करते करते कोई एक जगह में हमको वस्तु स्थिति पर शंका होने की संभावना खत्म हो जाती है, वही आगे जाकर वस्तुगत सत्य में भी खत्म हो जाएगा, वही आगे जाकर व्यापक वस्तु है या नहीं इसके प्रति भी हमारे में संदिग्धता सब खत्म हो जाएगा, फिर मूल में मैं हूँ या नहीं हूँ इसको भी लेकर संदिग्धता खत्म हो जाएगा, और मेरे और व्यापक वस्तु के बीच में जो संबंध है या शून्य के बीच में जो संबंध है इसको भी लेकर अंतिम में ये भी संदिग्धता खत्म हो जाएगी। यही संपूर्ण फिर जागृति है। परमाणु में गठन पूर्णता, क्रिया पूर्णता एवं आचरण पूर्णता पाई जाती है। तो ये वापस बार बार इसको दोहरा रहे हैं कि ये जो भी हो रहा है ये परमाणु में ही हो रहा है, है ना। किसी आ, आ, मतलब ये ब्रह्म में भी नहीं हो रहा है और किसी खुफिया वस्तु में भी नहीं हो रहा है जो परिभाषित नहीं है। तो इससे क्या हो गया, सत्य जो है वचनीय हो गया। इसीलिए फिर अनिर्वचनीय का मतलब है कि उसको भाषा में हम बता ही नहीं सकते वो क्या है, यहाँ पर वचनीय हो गया सत्य। ठीक, आगे निर्भ्रमता ही सजगता, सजगता ही सहअस्तित्व में अनुभव, अनुभव ही जागृति एवं जागृति ही निर्भ्रमता है। हाँ, तो ऊपर स्थिति सत्य के प्रति जो संदिग्धता का पूर्णतया अभाव हो जाना, मतलब इसका पूर्ण अनुभव हो जाना, यही निर्भ्रमता है। इसी निर्भ्रमता को सजगता कह रहे हैं। ये आत्मा तथा बुद्धि के सम्मिलित स्वरूप में या आत्मा में होने वाली सजगता या जागृति है, है ना। तो इसका मतलब है कि अनुभव होने के पहले आत्मा में अनुभव नहीं रहता है, आत्मा मध्यस्थ बना ही रहता है, उसमें सम विषम का आक्रमण सिद्ध नहीं होता। का ये मतलब नहीं है कि आत्मा में पहले से ज्ञान है, हाँ मध्यस्थ बने रहने के अर्थ में आत्मा बना ही रहता है, तो उस अर्थ में तो उसको जो भी हम भाषा के रूप में दर्शन में तो नहीं दिया है, इसीलिए हम लोगों से भी देना उसमें उचित, हम लोगों की ओर से भी उसमें कोई भाषा देना आत्मा को अनुभव के पूर्व ये जो है उचित नहीं समझता हूँ मैं, इसीलिए उसको हम करेंगे भी नहीं। परंतु कुल मिलाकर निर्भ्रमता ही सजगता, सजगता ही सहअस्तित्व में अनुभव है ना, ये सभी एक ही बिंदु है। अनुभव ही जागृति एवं या जागृति की पूर्णता तथा जागृति पूर्णता ही निर्भ्रम है। तो हम जागृत हो गए और उसके बाद भ्रम का कुछ अंश बचा हुआ है, ये कुछ बनता नहीं, इसका मतलब जागृत हुआ नहीं, आंशिकता में कोई ना कोई भ्रम बचा ही हुआ है, उसको पहचानने की बात है। आगे, सीमा विहीनता सहज उदय ही जागृति है, वह संप्रेषणा अभिव्यक्ति ही प्रमाण है।
जागृति किसको कह रहे हैं? बिना किसी सीमा का, मतलब जानने, जो भी जानने के लिए था वो संपूर्णता को जान लिया, इससे अधिक जानने के लिए कुछ बचा नहीं। इस स्वीकृति को फिर सीमा विहीनता कह रहे हैं। और जो जानना चाहते हैं फिर वहां उसको जान सकते हैं, है ना। और वो एक क्वालिफाइड स्टेटमेंट है, उसकी डिटेल में हम नहीं जाएंगे। ये भी सीमा विहीनता के उदय के बारे में हम यहाँ पर बताया है। इसी को फिर जागृति कह रहे हैं और इसी को संप्रेषित तथा अभिव्यक्त करना ही प्रमाण है। तो ये ज्ञान हो गया एक पक्ष और दूसरे पक्ष में इसका प्रमाण हो गया। आगे, अज्ञान ज्ञाता की अक्षमता का द्योतक है, न कि ज्ञान का अभाव। तो हमको ज्ञान नहीं हो रहा, इसका मतलब नहीं कि इस कमरे कमरे में व्यापक वस्तु की कमी हो गई, है ना। वो कमी मुझ में है, व्यापक वस्तु अपने में पूर्ण है ही। यह जागृति पूर्ण क्षमता से ही प्रमाणित होता है, ये भी क्लियर है, है ना। क्योंकि स्थिति सत्य, वस्तु स्थिति सत्य तथा वस्तुगत सत्य के प्रति संदिग्धता का सर्वथा अभाव होने से ही जागृति पूर्णता है। वस्तु स्थिति एवं वस्तुगत सत्य का दर्शन स्थिति सत्य अथवा सत्ता में अनुभव उदय ही जागृति है। तो वस्तु स्थिति सत्य का दर्शन होता है। तो मैं इस लैपटॉप का अनुभव नहीं कर रहा हूं, इस लैपटॉप का दर्शन कर रहा हूं, ठीक है। वैसे ये टेबल पे रखा है तो टेबल टॉप हो गया, परंतु <laughs> वस्तु स्थिति का दर्शन एवं वस्तुगत सत्य का दर्शन होता है। तो वस्तु स्थिति तथा वस्तुगत सत्य का दर्शन होता है का मतलब इसका कुछ भाग चित्रण में भी समाता है, कुछ भाग बुद्धि में भी समाता है, है ना। तो प्रकृति का दर्शन होता है और प्रकृति का बोध बुद्धि को होता है। इसका दृष्टा आत्मा बना रहता है। प्रकृति ये बुद्धि में जो बोध हुआ वस्तुगत सत्य का, तो इसीलिए यह ज्ञान फिर अनुभव ज्ञान भी कहलाएगा। और स्थिति सत्य का दर्शन नहीं है, स्थिति सत्य मतलब सत्ता में अनुभव उदय ही जागृति है, सत्ता में अनुभव होता है, इसीलिए प्रकृति का दर्शन होता है तथा व्यापक वस्तु या ज्ञान का अनुभव होता है। शायद आगे भी वो लाइन आएगा। प्रत्येक चैतन्य इकाई में किसी न किसी अंश में दर्शन क्षमता अर्थात कल्पना का उदय दृष्टव्य है, ताकि हम ये ना मान लें कि मैंने कुछ दर्शन कर लिया है, वो कल्पना की सीमा तक है। तो प्रत्येक चैतन्य इकाई में किसी न किसी अंश में दर्शन क्षमता, कल्पना का उदय दृष्टव्य है ही, ठीक। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन बनेगा कि क्या जीवावस्था भी इसमें है, है ना। तो जीवावस्था में कल्पनाशीलता तो है नहीं, परंतु जीवन में पहचानना निर्वाह करना तो होता ही है, और आनंदमय कोश अभी जागृति जीवों में हो ही जाता है, जीवात्मा में। तो इस अर्थ में उसका बहुत ही एक आंशिक उदय हमको दिखता है। मनुष्य में कल्पनाशीलता के रूप में तो संपूर्ण उदय ही दिखता है। आगे, प्रत्येक चैतन्य इकाई अपनी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई से अधिक क्षेत्र में क्रियाशील है। यह उदय का मूल कारण है, उदय ही प्रमाण है।
तो इसका एक तात्विक कारण ये बता रहे हैं कि जड़ परमाणु अपने लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई के क्षेत्र में ही क्रियाशील है। तो क्या इसका ये मतलब हुआ कि चैतन्य परमाणु जैसे अभी शरीर, जैसे मान लीजिए मेरा छः फुट और दो इंच का शरीर है, ये मैंने पूछा था, तो ये तो मैं बता ही सकता हूँ कहीं सुनी हुई बात को कि हमारा जीवन इसका मतलब इतने में एक्सपेंड हो गया, तो यदि हमें अगले शरीर यात्रा में सात फुट का बन गया या चार फुट का बन गया तो उतने में एक्सपेंड हो जाएगा। ये तो पुंजाकार के आकार के रूप में एक्सपेंशन है, परंतु इसका ये मतलब नहीं है कि हमको यदि अस्तित्व के किसी अंश को समझना है तो हमारा जीवन यहाँ से निकल के वहाँ तक चले गया, ऐसा भी कल्पना आता है। इसका ये तात्पर्य नहीं है, ये एक सामान्य तर्क के रूप में दिया है। कुल मिलाकर तात्विक रूप में यदि देखेंगे तो जीवन में कंपनात्मक गति का घूर्णन गति तथा वर्तुलात्मक गति से अधिक हो जाना ही जागृति का कारण है या चैतन्यता का कारण है। ये हम अभ्यास दर्शन में पढ़े सुने हैं। ये वाला बिंदु मेरे अनुभव में भी नहीं है, इसीलिए इस पर प्रामाणिक प्रस्तुति संभव नहीं है, है ना। परंतु इस वाक्य को हम ऐसा इस रूप से हम समझ सकते हैं कि उदय का जो मूल कारण है, है ना, ये चैतन्य इकाई का लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई से अधिक क्षेत्र में क्रियाशीलता ही है, है ना। ये उदय ही फिर अनुमान है। तो एक प्रकार से फिर ये कहना चाहिए, ये मैं कहूँ कि ये मैं जो भी प्रस्तुत कर रहा हूँ ये एक अनुमान है, फिर ये एक उदय है, अराइजिंग ऑफ एस्टिमेशन। आगे, भ्रमानुभूति पर्यंत उदय का अभाव नहीं है, साथ ही अनुमान का भी अभाव नहीं है। अनुभव में ही अनुमान तिरोहित होता है, यह प्रसिद्ध है। तो अनुभव के पहले अनुमान बना ही रहता है। अनुभव के पहले क्या अनुमान बना रहेगा? जो न्याय धर्म सत्य बोध पूरा हो गया है ना, यह बोध की स्थिति सत्य बोध हो गया, अभी अनुभव के बारे में अनुमान बनता है। बोध है ना, तो बुद्धि जो है आत्मा में होने वाले अनुभव का अनुमान करेगा, उससे संबंधित वस्तु का अनुमान बुद्धि में होता है। बुद्धि में जो बोध होना है उसका अनुमान चित्त में होता है, चित्रण के रूप में होता है, फिर उसका अनुमान वृत्ति और मन में। तो इस रूप से फिर हम अनुमान वाले क्रिया को समझ सकते हैं कि ये अंततः जो अनुमान बचता है वो बहुत सूक्ष्म रूप में बचता होगा। भ्रमानुभूति के पह-, के पूर्व है ना, उसके पहले अनुमान बहुत ही विस्तार रूप में होते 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 और छोटा होता होगा। इसका ये मतलब नहीं है कि ये जितना भी वस्तु अनुभव के पहले है सारा ही शेकी है, है ना, कि ये कुछ भी परिवर्तित हो सकता है, क्योंकि साक्षात्कार केवल अपरिवर्तनीय वास्तविकताओं या वास्तविकता के अपरिवर्तनीय आयामों का ही होता है, इसीलिए स्वभाव धर्म का भी ही साक्षात्कार होता है। दूसरे भाषा में जो वस्तु एक बार साक्षात्कार हुआ वो वाप-, वा-, वापस जो है वो बदलेगा नहीं, वो अनुभव के प्रकाश में सही ही पाया जाएगा। तो इस रूप से हमको अनुमान वाले बात को हम स्वीकारना चाहिए और अनुभव में ही अनुमान तिरोहित होता है, यह प्रसिद्ध है। प्रसिद्ध किसको है? जिसने अनुभव कर लिया उनको प्रसिद्ध है, बाकी लोगों के लिए अनुमान। आगे अम, चैतन्य इकाई ने निर्भ्रमता पूर्वक आशा, विचार, इच्छा, संकल्प और अनुभूति को दूर दूर तक फैला हुआ देखा है। यही उदय है जिसमें अंधकार में प्रकाश का, मृत्यु में अमरत्व का और ज्ञान, अज्ञान में ज्ञान का अनुभव है। तो इसका क्या मतलब हुआ? दूर दूर तक फैला हुआ है, देखा है का मतलब क्या है? तो प्रकार से विचरण क्षमता से संबंधित वस्तु है और इसमें तो मैं केवल सुनी ही हुई बात को ही दोहरा पाऊँगा, उससे अधिक कहना उसमें हमारा कविता जुड़ जाएगा उसमें। एक एक बार बाबा जी से 2014 में कुछ बात चलती रही और उनके जस्ट ब्रेन स्ट्रोक होने के कुछ महीने पहले की बात है और बुद्धि और आत्मा को लेकर कुछ बात होती रही और मैंने कुछ कहा तो उन्होंने कहा कि बुद्धि बुद्धि और आत्मा में हम जैसा बोलता हूँ तुम ऐसा करो, है ना, इसमें तुम्हारा कविता नहीं चलेगा, है ना। तो बुद्धि और आत्मा में जो होता है उसको लेकर कविता करना कोई बहुत उचित नहीं है, उसका हम व्याख्या करने जाए, क्योंकि कल्पनाशीलता तो रखा ही है, तो आदमी आदमी पढ़ के अपना कुछ कल्पना जोड़ ही लेता है ना, तो कल्पना को जोड़ेंगे तो उसमें कुछ बन जाएगा, दूर दूर तक फैला हुआ का देखा जाना। परंतु कुल मिलाकर इसमें दो विधि से जो पूछा गया इसका उत्तर दो विधि से आया है। एक है कि कोई भी चीज फिर छुपी नहीं है जीवन से, क्योंकि व्यापक वस्तु पारदर्शी है और उसी व्यापक वस्तु में है ना पारदर्शिता का अनुभव हो जाता है। तो जीवन ही पारदर्शी व्यापक वस्तु में है ना पारदर्शी हो जाता है, ये भाषा बनेगा। तो हम इसके पूर्व पढ़े होंगे कि पहले अपारदर्शिता रहता है अज्ञान में, और फिर अल्प जागृति में होते होते पारभाष्यता आ जाती है। जागृति के क्रम में पारभासी होते होते फिर पारदर्शिता बन जाती है। तो हर चीज दिखता है, अस्तित्व का हर आयाम, हर वस्तु, कोई भी वस्तु अज्ञात नहीं रहता, इसीलिए इसको जानने मानने का तृप्ति बिंदु के रूप में रखे हैं। दूसरा हम ये स्मरण कर सकते हैं कर्म दर्शन में जो आया है कि विचरण क्षमता, कि अनंत ब्रह्मांडों में विचरण करने की क्षमता आ जाना, है ना, एक ही ब्रह्मांड के अंतर्गत विचरण करने की क्षमता आ जाना, शरीर त्यागने के बाद जीवात्मा, ज्ञानात्मा, देवात्मा तथा दिव्यात्मा में, है ना। तो दिव्यात्माएँ हम वहां पर लिखे लिखा है, दिव्यात्मा जो है अनंत ब्रह्मांडों में विचरण क्षमता रखते हैं, देवात्मा एक ब्रह्मांड में विचरण क्षमता को रखते हैं, तथा जो ज्ञानात्मा है या मानवात्मा है ये एक ही धरती के मतलब एक ही धरती के उस पे वातावरण तक विचरण क्षमता को रखता है, और भूतात्मा और प्रेतात्माएं जो है ये धरती के सतह तक ही चल पाते हैं। ये भी फैले रहने के अर्थ में है। ये दो लाइन हमारे पास है, बाकी जब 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 हम में से किसी एक को होगा वो सत्यापित करेगा कहाँ तक दूर दूर का क्या हुआ उसको और क्या दिखा और फैलने का मतलब क्या है। आगे।
यही उदय है जिसमें ये अंतिम उदय हुआ। क्या उदय? जिसमें अंधकार में प्रकाश का, डार्कनेस में लाइट का, है ना, मृत्यु में अमरत्व का, इमोर्टैलिटी इन मोर्टेलिटी और अज्ञान में ज्ञान का अनुभव होता है। बहुत ही सुंदर। मृत्यु में भी अमरत्व का ही ज्ञान हुआ, अंधकार में भी प्रकाश बना ही हुआ है, अस्तित्व प्रकाशित है ही, प्रकाशमान है ही एक अंधेरे कमरे में ही, और अज्ञान में ज्ञान का, तो अज्ञान ज्ञान का अनुभव होने से अज्ञान हट जाता है, का अनुभव होता है। तो ये एक बहुत रेयर एक अकरेंस, एक लाइन हमको मिलती है जहाँ पर किसी एक स्थिति को वर्णन किया गया है, डिस्क्राइब किया गया है, वो भी बहुत ही पार्शली किया है। हम ये गौर करेंगे कि मतलब पूरे मध्यस्थ दर्शन में श्रद्धेय Nagrajji ने कहीं भी किसी स्थिति का वैसे वर्णन नहीं किया है कि उसमें लगता कैसा है, कि इसमें ऐसा लगता है और वैसा लगता है। इस टाइप की कवितात्मक शैली उन्होंने प्रयोग नहीं की, and with good reason and good result. तो ये एक अच्छी बात है, इसको हमको बना के रखना चाहिए मेरे अनुसार। आगे, वस्तु स्थिति में देश काल दिशा परिमिति को वस्तुगत, सॉरी दस मिनट, वस्तु स्थिति में देश काल दिशा परिमिति को वस्तुगत सत्य में रूप गुण स्वभाव की परिमिति तथा धर्म की विशालता को स्पष्ट किया है। परिमिति का मतलब सीमित रहना, तो वस्तु स्थिति में देश दिशा तथा काल के सीमा तक, दूसरे पलट पलट के लिए देखेंगे, जब तक देश दिशा काल का ही ज्ञान है तब तक वस्तु स्थिति सत्य को ही हम देख सकते हैं। इससे अधिक वस्तुगत सत्य में रूप गुण स्वभाव की परिमिति, रूप गुण स्वभाव की सीमा तक देख पाना, इसके साथ धर्म की विशालता को स्पष्ट किया है। तो धर्म फिर सीमित नहीं है, है ना। तो जैसे देखेंगे, यदि हम भाषा एक बार इस पर बात भी हुई थी बाबा जी से, जैसे जैसे ये मान लीजिए ये लैपटॉप है, है ना, इसकी रूप की जो सीमा यहीं तक है, तो यहाँ तक लैपटॉप है, यहाँ तक लैपटॉप नहीं है। लैपटॉप के प्रभाव को यदि देखें तो क्योंकि लैपटॉप में जो गुण है वो अभी हजारों किलोमीटर है ना आप तक पहुँच जा रहा है, या इससे जो हीट आ रहा है वो रूम में परावर्तित हो रहा है, तो लैपटॉप से निकलता हुआ हीट मुझे यहाँ तक भी दिख जाएगा, जबकि उसकी रूप वहीं तक रह गई, है ना। स्वभाव के बारे में बात करेंगे तो उन्होंने ये उदाहरण दिया था, जैसे शेर जंगल में रहता है उसके बारे में आदमी घर में बैठ के सोच के डरता रहता है। तो स्वभाव को नाम दिया है प्रभावन, और ये जो गुण का जो नाम है प्रभाव। तो स्वभाव का प्रभावन होता है, किसी अच्छे व्यक्ति या घटना के बारे में हम सुनते हैं, सोचते हैं तो हमको अच्छा लगता है, यह स्वभाव के प्रभावन के रूप में है। और अस्तित्व होने के रूप में धर्म की विशालता बनी ही रहती है, चाहे हम अस्तित्व में या प्रकृति पर कहीं भी जाए, है ना, स्वयं होने का और अस्तित्व रहने की स्वीकृति मनुष्य में रहती है, उसे हटाया नहीं जा सकता।
और प्रत्येक इकाई में होने की जो बात है बनी ही रहती है अस्तित्व धर्म के रूप में या धर्म की विशालता के रूप में हम समझ सकते हैं। अनुभव में ही अपरिमितता को प्रमाणित किया है। अपरिमितता फिर एक ही वस्तु, तो धर्म अपरिमित नहीं है, विशाल है, व्यापक वस्तु ही अपरिमित है। ठीक है, तो ये एक प्रकार से व्यापक वस्तु असीम है। इस बात का जो ज्ञान है ये अनुभव में ही जाकर या अनुभव ज्ञान में ही जाके पूरा होता है, उसके पहले उसका भास आभास प्रतीति होता ही है। पूर्ण ही भ्रम, भ्रम ही प्रत्यक्ष है, यही पूर्ण वैभव है, ये भी स्पष्ट है। तो इसी वस्तु को फिर पूर्ण कह रहे हैं क्योंकि ये स्थिति पूर्ण है, इसमें कोई भी संकल्प विकल्प कोई भी परिवर्तन परिमार्जन नहीं है। इसीलिए भी जब हम स्पेस शब्द को यूज़ करते हैं आधुनिक विज्ञान में तो हमको बहुत उस पर सावधानी केयरफुली रखना चाहिए, क्योंकि साइंस में भी जैसे यूक्लिडियन स्पेस हो गया, ज्योमेट्रिकल स्पेस हो गया, है ना, फिर वॉइड के बारे में हम पढ़ते हैं। साइंस में भी ईथर की कल्पना लोगों ने दी है पहले से कि कोई एक वस्तु है जिसमें कुछ ऊर्जा होता है और वहाँ से इकाई होता है, इकाई को ऊर्जा मिलता है नहीं मिलता है तो नहीं लिखे, पर ईथर होता है, ये तो बात लोगों ने प्रतिपादित किया। और आज के दिन स्पेस को लेकर जो स्वीकृति है बहुत ही उसमें भिन्नता आ गई थियरी ऑफ रिलेटिविटी के बाद, के आने के बाद। तो तो जिसको बिग बैंग थियरी के नाम से भी हम आज के दिन अभी सुनते हैं, उसका प्रमाण है नहीं है, वो सही है गलत एक अलग मुद्दा है, परंतु जो प्रतिपादित हुआ है वो ये हुआ है कि संपूर्ण चीज़ें एक ही आ, मतलब मास में थे, जिसका मास जो है इन्फिनाइट था और उसमें से स्पेस भी बना और मैटर भी एक साथ बना। तो जब ये कह रहे हैं कि स्पेस बना है ना, तो स्पेस बनने का तात्पर्य क्या है और स्पेस एक्सपैंड होने का तात्पर्य क्या है, वस्तु के रूप में स्पेस क्या है। तो हो सकता है हम पाएंगे कि वहां पर जिस वस्तु या जिस सापेक्षता को स्पेस कहा जा रहा है और यहाँ पर जिसको व्यापक वस्तु भ्रम और सत्ता या शून्य कहा जा रहा है, ये दोनों भिन्न वास्तविकताएं या हो सकता है भिन्न कल्पना है, ये हमको ध्यान में रखना अति आवश्यक है। आगे, प्रत्येक इकाई की स्थिति अन्य की अपेक्षा में स्वयं की दिशा स्पष्ट करती है, बहुत क्लियर है। अनुभव मूलक विचार ही व्यवहार में न्याय, सहअस्तित्व तथा व्यवसाय में समृद्धि है। अंततः व्यवहार में न्याय प्रमाणित होना और धर्म में जो है सहअस्तित्व या परस्परता में सहअस्तित्व प्रमाणित होना और व्यवसाय में समृद्धि प्रमाणित होना, यह अनुभव मूलक विधि से ही अंततः संभव है। मतलब इसकी पूर्णानुभूति सहित त्रुटि विहीन, गलती विहीन यदि कोई स्थिति है आचरण की, जिसको सहजता की भी स्थिति स्थिति कही गई है, ये फिर अनुभव मूलक विधि से ही समझ में आता है। चेक कर लेते हैं, साउंड आ रही है, ठीक।
ठीक है, तो ये इसका दूसरा भी एक पक्ष, अनुभव होने के बाद मनुष्य चुप हो गया और व्यापक में विलय हो गया या ब्रह्म में विलय हो गया और मुक्ति हो गई, नहीं, उसके बाद उसको शरीर प्रमाणित भी करेंगे। उसके बाद शरीर की आवश्यकता प्रमाणित करने के बाद, है ना, दिव्य चेतना को प्रमाणित करने के बाद शरीर की आवश्यकता फिर नहीं रहती। अनुभव की स्थिति में यदि देखेंगे तो ज्ञान होने के लिए फिर शरीर की आवश्यकता नहीं है, और अनुभव को ही प्रमाणित करने के अर्थ में देखेंगे तो तृप्ति के अर्थ में फिर शरीर की आवश्यकता नहीं। इस अर्थ में कि किसकी तृप्ति, दायित्व को पूरा करने के अर्थ में, अनुभव को प्रमाणित करने के अर्थ में प्रमाण तथा संकल्प जो है, जैसे भी संकल्प होता है उस जीवन में, उस संकल्प का पूरा होना, उसके बाद फिर शरीर यात्रा को लेना नहीं लेना वो उस इकाई पर बने रहता है। एक बार Nagrajji से भी पूछा गया था अनुभव शिविर के समय, है ना, कि आपका इसके पहले जो पूर्व में जो शरीर यात्रा था आपने उसका कैसे चयन किया, तो उनका उत्तर यही था कि वो नियति क्रम विधि से हुआ, इसके बाद हमारे निर्णय के ऊपर है कि हमको लेना है या नहीं लेना है, तो कहाँ लेना है, कैसा लेना है, ये हमारे निर्णय पर तय करता है, निर्भर करता है। तो ये इस विधि से हम इसको देख सकते हैं। कहाँ गया, आगे ऊपर कर लेते हैं। ज्ञान अनुभव तथा क्रिया दर्शन है। तो ज्ञान में, ज्ञान का, ज्ञान से के लिए ज्ञान का व्यापक वस्तु का अनुभव होता है। तो व्यापक वस्तु में रहते हुए व्यापक वस्तु का, व्यापक वस्तु में, व्यापक वस्तु में भीगे रहने का, व्यापक वस्तु में घिरे रहने का, व्यापक वस्तु में डूबे रहने का अनुभव बना ही रहता है, या अनुभव सहित अनुभव बोध बना ही रहता है, तथा क्रिया का दर्शन है। तो जिसको दर्शन कह रहे हैं कि इसको ज्ञान और अनुभव कह रहे हैं, ये यहाँ पर बहुत क्लियर भेद किया है। इसको, इसके थोड़े पहले मैंने उस पर कुछ बातचीत भी कर ली थी, इसीलिए अभी नहीं दोहराएंगे। स्थितिवत्ता सहज ज्ञान ही बोध एवं उसका अनुभव ही जागृति है। क्या मतलब हुआ इसका? स्थितिवत्ता का ज्ञान ही बोध, जब सहज शब्द यूज हो रहा है यहाँ पर तो का, क्योंकि वो स्थितिवत्ता जो है मेल है कि फीमेल है, जेंडर न्यूट्रल रखने के लिए फिर सहज ऑपरेटर का प्रयोग किया गया है इस दर्शन में। तो सहज जो है स्वभाव गति के रूप में भी उसका परिभाषा है, तो सहित व्यवस्था, समग्र व्यवस्था में भागीदारी और एक ग्रामेटिकल ऑपरेटर व्याकरण के रूप में भी उसका प्रयोग किया गया है, उसको हमको भेद करके पढ़ना चाहिए। तो स्थितिवत्ता सहज ज्ञान ही बोध, इसका मतलब क्या हुआ? व्यापक वस्तु का ज्ञान ही बोध है। तो अंततः बुद्धि जो है, है ना, बुद्धि सत्यग्राही लिखा है, तो बुद्धि जो है सत्य को, व्यापक वस्तु को बोध करने में सक्षम है, है ना, और स्थिति सत्य को भी प्राप्त करने में सक्षम है। उसका संप्रेषणा जो है विचार तथा इच्छा चित्रण पूर्वक हो सकता है, परंतु उसका ज्ञान जो है वो बुद्धि को ही होता है, एवं उसका अनुभव ही जागृत।
तो सत्य का बोध होना तथा सत्य का अनुभव होना, इन दोनों चीजों को फिर जागृति कह रहे हैं। तो क्या जागृत हुआ फाइनली? बुद्धि हुआ और आत्मा जो है जागृत हुआ। किसके प्रति? वस्तुगत सत्य तथा स्थिति सत्य के प्रति या स्थिति सत्य के प्रति। ग्यारह भी बजने वाला शायद, और एक लाइन कर लें, कितना बचा है? थ्री पेजेस, तीन पेज बचे हैं। तो इस पेज को पूरा कर लेते हैं, चार लाइन है, आपको अनुमति हो तो। ग्यारह बज गए, तो ये चार लाइन पूरा करके द नेक्स्ट पेज से हम कल से शुरू कर सकते हैं। कल एक एक्सटेंशन लेना पड़ेगा, दो बार यहाँ पर इंटरप्शन होने से थोड़ा सा टाइम लॉस हुआ है और दो तीन क्वेश्चंस आए थे, तो उसको पूरा करके कल का शायद शॉर्ट सेशन होगा, ज़्यादा देर नहीं लगना चाहिए हम। आ, आगे मन वृत्ति, मन वृत्ति चित्त बुद्धि की समविषमात्मक अतिरेक का नियंत्रण मध्यस्थ क्रिया अथवा आत्मा में है, इसके लिए अनुभव अनुशासन प्रसिद्ध है। देखिए, मन वृत्ति चित्त तथा बुद्धि की समविषमात्मक अतिरेक है ना, तो मन वृत्ति तथा चित्त में समविषम अतिरेक दोनों होता है, बुद्धि में समातिरेक होता है, विषमातिरेक नहीं होता है। बुद्धि जो है सममध्यस्थ है, तो इसका मतलब है कि बुद्धि से जो गलती होता है, गलती का मतलब आत्मा से विपरीत, मध्यस्थ से विपरीत, तो वो जो है सम के रूप में होता है, मूल्यांकन में समातिरेक हो जाता है बुद्धि में। तो इस लाइन में ये गौर करेंगे, मन वृत्ति चित्त तक सम विषम दोनों रहता है, बुद्धि में विषम का प्रवेश नहीं है, सम मध्यस्थ है, और आत्मा तक फिर सम का भी प्रवेश नहीं है, विषम का तो है ही नहीं, वो चित्त में ही रुक गया। तो इसका अतिरेक का नियंत्रण मध्यस्थ क्रिया में है, इसलिए उसका उसका किसका, सम विषम अतिरेक का अनुभव अनुशासन प्रसिद्ध है। इसका मतलब क्या हुआ कि मन वृत्ति चित्त से भी विषमातिरेक से छूटना, मतलब अमानवीयता से छूटकर मानवीयता में पदस्थ होना, मानवीयता के ज्ञान दृष्टि विषय स्वभाव में होना, उसका प्रवृत्ति संपन्न हो जाने में भी आत्मा का पुट बना ही रहता है। ये किस अर्थ में, किस रूप में? आत्मा मध्यस्थ होने के कारण आत्मा और बुद्धि के बीच में आत्मा का ही वातावरण प्रभावशील रहता है और ये मध्यस्थता का वातावरण है। तो बुद्धि में मध्यस्थ होने की जो एक क्षमता है, ये आत्मा के वातावरण में होने के कारण ही है, और उसी मध्यस्थ जो वस्तु है बुद्धि में या मध्यस्थता की जो एक वृत्ति भी कहना उसमें ठीक नहीं बनता है, पर बुद्धि में मध्यस्थीकरण के लिए और सममध्यस्थ होने के लिए जो चीज है ये फिर आत्मा के वातावरण में रहने से ही बनता है। उसी से फिर चित्त का नियंत्रण, वृत्ति का नियंत्रण तथा क्रमशः मन का नियंत्रण होता है। यदि अनुभवगामी विधि से देखेंगे तो सर्वप्रथम वृत्ति में न्याय धर्म सत्य का तुलन होने से ही चित्त तथा मन दोनों में ही प्रिय हित लाभात्मक वस्तुओं का नियंत्रण संभव है। ये भी आत्मा के मध्यस्थ होने के कारण ही है। ये शायद अध्यात्मवाद या भौतिकवाद में कहीं पर लिखा है, इसको बहुत ही बढ़िया ढंग से एक दो पैराग्राफ में दिया है कि आत्मा का मध्यस्थ क्रिया होने के कई रोल हैं। एक तो गठनपूर्ण परमाणु को गठनपूर्ण के रूप में बनाए रखना, है ना, और दूसरा उसमें एक डिफ़ॉल्ट प्रभाव, ये अपना दिया हुआ भाषा है, परंतु वहाँ के भाषा को हमको ठीक से पढ़ना चाहिए कि उस संपूर्णता में जागृति के लिए एक झुकाव पूरे दर्शन में या एक प्रेरणा बनी ही रहती है। प्रेरणा शब्द उपयोग किया गया है, तो आत्मा का प्रेरणा बना ही रहता है पूरे जीवन में, और वही प्रेरणा फिर चित्त में सूक्ष्म इच्छा के रूप में न्याय धर्म सत्य की स्वीकृति के रूप में बनी ही रहती है, और वृत्ति में न्याय धर्म सत्य की अपेक्षा के रूप में बनी ही रहती है या प्रवृत्ति के रूप में बनी ही रहती है। और वृत्ति, चित्त तथा बुद्धि में उस आत्मा के प्रभाव को स्वीकार करने योग्य होना ही फिर साधना है और यही फिर जागृति। तो इस लाइन को हम इस रूप से समझने सकते हैं, इसीलिए इसमें अनुभव अनुशासन लिखा है। अनुभव से अनुशासित और दूसरा है मतलब आत्मा से अनुशासित, दूसरा है अनुभव पूर्वक अनुशासित। इन दोनों में फिर भेद बन जाए। एक वन is pre अनुभव, the other is post अनुभव। आगे अनुभव अनुशासन ही प्रबुद्धता है। तो अनुभव अनुशासन, अनुभव के अनुसार मन, वृत्ति, चित्त, बुद्धि जब बन जाता है, इस स्थिति का नाम प्रबुद्धता है। प्रबुद्धता ही सतर्कता है, तो इसको फिर सतर्कता कह रहे हैं। यही अभयता, सामाजिकता, सहअस्तित्व, अभ्युदय एवं प्रबुद्धता है। तो अभयता मतलब वर्तमान में विश्वास, सामाजिकता, सहअस्तित्व तथा सर्वतोमुखी समाधान या समाधान संपन्न होना ही प्रबुद्धता है। ये आत्मानुशासित जीवन के रूप में हमने अभ्यास दर्शन में अध्ययन किया इसको, है ना। तो आत्मानुशासित जीवन में सतर्कतापूर्ण होता है, वहां पर यह भाषा आया है। तो अभयता, सामाजिकता, सहअस्तित्व, प्रबुद्धता मतलब स्वयं के अमरत्व की स्वीकृति, है ना, और मन, वृत्ति, चित्त, बुद्धि जो है आत्मा के अनुरूप हो जाना, आत्मानुशासित जीवन या बोधपूर्ण जीवन में हम पाते हैं, यहाँ पर लिखा है। इसी के साथ हम यहाँ रोक लेते हैं, ग्यारह बज के पाँच मिनट हो गया है। तो हम कल we have three pages, two three pages, तो शुड नॉट टेक टाइम. तो कल हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। बचे हैं आ, इस पर प्रारंभ करने के पहले अनुभव दर्शन को अनुभव किए हुए श्रद्धेय श्री Nagrajji, उन्होंने मध्यस्थ दर्शन और अनुभव दर्शन को प्रतिपादित भी किया और लिखा भी है, वो मेरा नमन गौरव तथा कृतज्ञता को अर्पित करते हुए आज के इस सत्र को हम प्रारंभ करते हैं। <clears throat> श्रद्धेय बाबा जी के अनुसार, Nagrajji के अनुसार समाधि जो परंपरागत एक भूमि है ध्यान की, जिसमें अज्ञात ज्ञात होने की जो है आश्वासन विगत के शास्त्रों तथा वांग्मयों में दिया है और समाधिस्थ पुरुष को जीवन मुक्ता ऐसे कहा भी है। श्रद्धेय Nagrajji के अनुसार उस समाधि के स्थिति में, निर्विकल्प समाधि के स्थिति में उनको ब्रह्म ज्ञान नहीं हुआ। तो जब ब्रह्म ज्ञान नहीं हुआ उसके बाद उन्होंने संयम किया और संयम पूर्वक फिर उनको सहअस्तित्व का दर्शन हुआ, संपूर्ण अस्तित्व का दर्शन हुआ। साथ में जीवन का गठन पूर्ण परमाणु के रूप में होना ये बोध भी हुआ और इसका अनुभव भी हुआ और इसका प्रयोजन मानवीयतापूर्ण आचरण तथा समाज व्यवस्था और अखंड समाज सार्वभौम व्यवस्था पर्यंत उनको ज्ञात हुआ और उसी को उन्होंने लिपिबद्ध किया है। तो इस कोटि के वस्तु को आ, व्याख्या देना मुझे लगता है या देने के लिए आ, मेरी अभी जो भी हैसियत है जीवन की जागृति के अर्थ में, उससे काफ़ी अधिक की आवश्यकता है को व्याख्या करने के लिए। आ, तो इसीलिए अभी मैं जो भी प्रस्तुत कर रहा हूँ वो एक अध्येता बने रहते हुए एक विचार विमर्श विमर्श के अर्थ में मैं आपके सामने इसको रख रहा हूँ। हो सकता है कि रखने का जो तरीका या टोन है वो एक प्रकार से फाइनलिस्ट हो, अब अंतिम बात कहने जैसे वस्तु प्रस्तुत करता हूँ, ऐसा होता होता होगा, किसी को लगता होगा, परंतु ये भाषा की शैली है, बात करने की शैली है, उसको आप प्रस्ताव के रूप में ही लीजिएगा, विचार विमर्श के लिए वस्तु के रूप में ही लीजिएगा। उस पर आप भी सोचिए, मैंने भी सोचा हूँ, मैं भी सोचा हूँ और मैं अभी भी सोच ही रहा हूँ। हमारा सोचना या अनुमान अभी तक बंद नहीं हुआ। इसी के साथ हम इस सत्र को आगे बढ़ाएँगे। तो कल जिस पृष्ठ पर थे हम सतर्कता के बारे में यहाँ पर देखे थे, उसको थोड़ा सा उसका संदर्भ क्योंकि आगे आता है। इसमें लिखा है, अनुभव अनुशासन ही प्रबुद्धता है, प्रबुद्धता ही सतर्कता है, यही अभयता, सामाजिकता, सहअस्तित्व, अभ्युदय एवं प्रबुद्धता है। इसका मतलब है कि अनुभव अनुशासित या आत्मानुशासित जो जीवन की जो स्थिति बनती है अध्ययन के विधि में, ठीक है, उसको फिर प्रबुद्धता तथा सतर्कता कह रहे हैं। उसमें अभयता का बोध बना रहता है, अभयता का अनुभव रहता है क्योंकि वर्तमान में विश्वास बना रहता है, अमरत्व का बोध बना रहता है, साथ में अखंड सामाजिकता की स्वीकृति, व्यवहार में सहअस्तित्व तथा वैचारिक समाधान के रूप में ये स्थिति को एक अध्येता, एक साधक अपने में देख पाएगा, ऐसा मेरा अनुमान है। और यही अनुभव मूलक विधि से सतर्कता प्रमाणित होती है।
तो अनुभवगामी विधि से सतर्कता का ज्ञान तथा उसकी स्थिति को पाना तथा अनुभव मूलक विधि से अंततः उसकी निरंतरता को प्रमाणित करना। तो सतर्कता की निरंतरता जो है ये फिर अनुभव मूलक विधि से प्रमाणित होती है। तो अनुभव अनुशासन का मतलब है कि आत्मा से अनुशासित जीवन, इसका मतलब आत्मा से अनुशासित बुद्धि है ना, उससे अनुशासित चित्त, उसका, उससे, उसके अनुशासन में वृत्ति तथा उसके अनुशासन में मन, इस रूप से हमको आत्मानुशासन समझ में आता है। आगे, सजगता एवं सतर्कता ही प्रबुद्धता का प्रत्यक्ष रूप है। इसके पहले कहे थे सतर्कता जो है प्रबुद्धता है। अब देखिए इस वाक्य में लिखा है सजगता एवं सतर्कता ही प्रबुद्धता का प्रत्यक्ष रूप है। इसका मतलब सजगता जुड़े बिना सतर्क प्रबुद्धता का प्रत्यक्ष रूप पूर्णतया बन, बनता नहीं। तो प्रबुद्धता का मतलब ही है बोध संपन्न होना। तो बोध को प्रमाणित करने के लिए फिर सजगता की आवश्यकता पड़ती है, या दूसरे भाषा में करें कहेंगे तो बोध अपने में सजगता का ही परिचय है। बोध होने का मतलब ही है कि सजगता का परिचय होना। बोध का मतलब ही है स्वबोध। बुद्धि को आत्मा का जो बोध होता है इसका नाम स्वबोध है और इसको पूर्ण बोध भी कहा है। तो इस या इसको सत्य बोध भी कहे हैं। इसको मतलब सत्यबोध के साथ स्वबोध बना रहता है, इसी को जीवन बोध भी नाम दिया है। तो ये होना बराबर सजगता। तो सजगता पूर्वक ही इसीलिए सतर्कता तथा प्रबुद्धता का प्रत्यक्ष रूप है, ऐसे लिखा है। आगे, पांडित्यपूर्ण सतर्कता ही बौद्धिक समाधान है, यही व्यवहार में निर्वाह क्षमता तथा व्यवसाय में कुशलता एवं निपुणतापूर्ण योग्यता है। तो पांडित्यपूर्ण सतर्कता का मतलब क्या है कि विचार में कुशलता, निपुणता तथा पांडित्य बना रहता है। इसको शायद पूर्व के कुछ अध्यायों में हम लोगों ने देखा होगा, है ना। तो ये पांडित्यपूर्ण जो सतर्कता जो वृत्ति में पहुंचता है, यही फिर बौद्धिक समाधान को प्रकाशित करता है। यदि यही बौद्धिक समाधान को संप्रेषित करता है, यदि यही बौद्धिक समाधान को अभिव्यक्त करता है, व्यवहार गम्य बनाता है, है ना। क्योंकि जो बोध है वो यदि व्यक्त नहीं होता है तो सामने वाले आदमी को यही दिखेगा ये गुड़ खाया हुआ गूंगा है, है ना। हमको बोध हो गया और व्यक्त कुछ भी नहीं हो रहा है और उसको बताने के लिए भी कुछ नहीं है और उसका व्यवहार का भी कोई स्वरूप नहीं है, तो भाषा तो गुड़ खाया हुआ गूंगा ही बनता है, है ना। और यहाँ पर हमको दिख रहा है कि गूंगा जो है मतलब गुड़ खाने के बाद, है ना, बोला भी जा सकता है और बोलना अनिवार्य है, बोलना सहज है। बोलने का मतलब है अभिव्यक्त होना, केवल वाणी के रूप में बोलना नहीं, परंतु व्यवहार के रूप में अभिव्यक्त होना, विचार के रूप में होना तथा कार्य तथा व्यवस्था में भागीदारी के रूप में होना, ठीक। तो इसकी जो निर्वाह क्षमता है तथा व्यवसाय में कुशलता एवं निपुणता पूर्ण योग्यता है, ये हमको इस लाइन से समझ में आता है। आगे, सजगता ही अनुभव क्षमता और सतर्कता ही समाधान क्षमता है।
तो ये सतर्कता को पहले हम देखें। सतर्कता को प्रबुद्धता कहा। सतर्कता का मतलब है कि वृत्ति में न्यायपूर्ण जो विचार है वो चित्त के साक्षात्कार अथवा चिंतन के अनुसार हो रहा है, और चित्त में ऐसा साक्षात्कार या चिंतन, साक्षात्कार किसमें? अनुभवगामी विधि में। अनुभवगामी विधि में सर्वप्रथम जो सत्य का या न्याय धर्म सत्य का जो उद्घाटन है वो जीवन के चित्त के चिंतन क्षेत्र में सत्य या न्याय या धर्म या स्वभाव धर्म या रूप गुण स्वभाव धर्म के संयुक्त रूप में इस इन आयामों के उद्घाटन जो है ये चिंतन क्रिया में साक्षात्कार होता है सर्वप्रथम। इस साक्षात्कार का बुद्धि में बोध होता है, है ना, या उसकी स्वीकृति होती है। इस स्वीकृति का फिर संकल्प या निष्ठा बनता है। पहले निष्ठा बनता है, उसके बाद वो संकल्प के रूप में परिवर्तित होता है। सत्यबोध के साथ फिर सत्य संकल्प बनता है। उसके पहले आत्मबोध रहित संकल्प के रूप में वो क्रियारत रहता है, कार्यशील रहता है, एक निर्णय बनता है जो कभी बदलेगा नहीं, इसका फिर चिंतन होता है। तो साक्षात्कार और चिंतन दो शब्द हैं, इसको हमको ठीक से प्लेस करना आवश्यक बनता है। और वही अनुभव मूलक विधि से जो अनुभव तथा अनुभव बोध प्रमाणित है उसका नाम चिंतन है। ठीक है, तो सतर्कता ही समाधान क्षमता है। तो ये जो सतर्कता है, समाधान बुद्धि में जो बोध हुआ, समाधान हुआ ज्ञान के रूप में, उससे समाधान किसको हुआ? चित्त तथा वृत्ति के हुआ। क्योंकि वृत्ति को उसके पहले समाधान नहीं है, वृत्ति भटकता ही रहता है, क्योंकि वृत्ति को दोनों इस तरफ से प्रेशर है। चित्त में जो इच्छा है उसको भी पूरा करना पड़ता है, और यदि मन से शारीरिक या वातावरण का जो दबाव आता है उसको भी पूरा आ, करना पड़ता है। इसीलिए वृत्ति को फिर फाइनली समाधान होता है, और यही इसी का नाम फिर सतर्कता है, या वृत्ति के माध्यम से फिर समाधान प्रमाणित होता है। प्रमाणित होने का मतलब मानव परंपरा में उसका प्रमाण होना, मतलब उसका प्रत्यक्ष होना, उसका व्यवहार रूप में होना, उसका गुणों के रूप में, व्यवहार के रूप में कोई प्रभाव होना, व्यवसाय के रूप में कोई प्रभाव होना, और व्यवस्था के रचना तथा उसके भागीदारी के रूप में कोई प्रभाव होना परस्परता में, तभी जाके हम कहेंगे कि कोई वस्तु प्रत्यक्ष हुई, है ना। इसीलिए फिर जो पहले में जो लिखा था, जो श्रद्धेय Nagrajji से हम सुने हैं कि ब्रह्म ज्ञान जो है, है ना, अव्यक्त है और अनिर्वचनीय है, इन दोनों को ही उन्होंने पलट दिया। यदि देखेंगे तो ब्रह्म ज्ञान पूर्ण रूप से वचनीय है, पचास पेज में लिखा जा चुका है, है ना, बोलने के रूप में शायद दो सौ घंटे में बोल चुके हैं, छः सौ घंटे में बोल चुके हैं, और संपूर्ण रूप से व्यक्त है। ऐसा नहीं कि व्यक्त नहीं है, है ना। यदि ये व्यक्त होने का मतलब है तो ये संपूर्ण रूप से व्यक्त है। यदि व्यक्त होने का मतलब और कुछ है, है ना, कि उसका वर्णन नहीं किया जा सकता, तो वर्णन तो किया जा सकता है, परंतु वर्णन जो है अनुभव होता नहीं। इसको हम पहले भी देख चुके हैं, है ना। जैसे वो तो फिर ब्रह्म ज्ञान के लिए क्यों हम छोटी सी जैसे चाय पी लिया या एक अच्छी जगह चले गए और उस अनुभव को आप वर्णन करते हैं, उस वर्णन से मुझमें वो अनुभव जब तक नहीं होता है वो वर्णन वर्णन ही रहता है। जब उसी वस्तु या उसी आस्वादन या उसी सुख को मैं स्वयं अनुभव करता हूँ तब जाके मुझे पता चलता है या एहसास होता है कि आपने क्या अनुभव किया। तो ब्रह्म ज्ञान में भी वैसे ही है। तो ब्रह्म ज्ञान व्यक्त भी है और निर्वचनीय भी है और ये सतर्कता पूर्वक होता है, सजगता ही अनुभव है है ना। तो बुद्धि में जो बोध होता है, सत्य बोध, उसके साथ या बाद आत्मा में जो अनुभव होता है, इसको फिर सजगता कहते हैं। तो सजगता किस स्तर पर हमको मिलेगा? सजगता कौन जग गया? बुद्धि जग गया और आत्मा जग गया। चित्त तो पहले से जगा ही था चित्रण तक। प्रत्येक मानव में चित्त चित्रण क्षेत्र तक जगा ही है। वृत्ति के न्याय धर्म सत्य दृष्टियाँ का सही विधि से कार्यशील होना, चित्त के चिंतन क्षेत्र का जगना, हो सकता है कुछ लोगों में जगह भी हो, हम ब्लैंकेट स्टेटमेंट नहीं दे सकते कि हर आदमी साढ़े चार क्रिया में ही जीता है, ये मैं तो मेरे से तो बनता नहीं कहना। ये भी नहीं बोल सकते हैं कि किसी में भी बुद्धि का, बुद्धि में कुछ भी नहीं हुआ है, मेरे पास तो वो कहने का अधिकार नहीं है। हाँ, सूचना रूप में हम जो सुने हैं उसको जरूर दोहरा सकते हैं, परंतु ये जरूर है कि बुद्धि तथा आत्मा का अंततः जागृत होना ही सजगता के रूप में है। बुद्धि का जागृत होने का मतलब बुद्धि का प्रत्यावर्तन होना, आत्मा का जागृत होने का मतलब आत्मा का प्रत्यावर्तन होना। तो इस अनुभव तथा अनुभव बोध, पहले बोध फिर अनुभव फिर अनुभव का बोध का सम्मिलित स्वरूप को यदि हम देखेंगे, ये सजगता की पूर्णता के रूप में दिखती है। यही जो जीवन के अन्य क्रियाओं के माध्यम से जब व्यक्त होता है तब उसका नाम सतर्कता है। खासकर चित्त और वृत्ति के योग फल में जब व्यक्त होता है तब उसको सतर्कता नाम दिया है। तो ये इसीलिए इसमें कहा है सजगता ही अनुभव क्षमता और सतर्कता ही समाधान क्षमता है। तो अध्ययन के विधि से देखेंगे तो सतर्कता संपन्न हो गए, इसका मतलब समाधान है, है ना, और सजगता का परिचय हो गया, इसका मतलब अनुभव करने की क्षमता आ गई। ये क्षमता, अनुभव करने की क्षमता किसमें आई? ये बुद्धि में आई। और सतर्क रहने की क्षमता किसमें आई? चित्त में आई। चित्त जो है वृत्ति के प्रति सजग सतर्क रहता है, वैसे ही बुद्धि भी चित्त के प्रति सतर्क रहता है। ठीक है, तो ये सजगता तथा सतर्कता के बारे में एक छोटा सा है। शायद दो दिन पहले किसी ने सतर्कता सजगता पर एक पूछा था, ये इतना सारा हमने <clears throat> ये अनप्लान्ड है, इस पर इतना समय देना सतर्कता सजगता पर। तो इसको यदि देखेंगे तो सजगता और सतर्कता का व्यवहारिक स्वरूप फिर क्या होगा? मैंने पहले भी कहा था कि सजगता मुझमें हो तो मैं आपको उसका व्यवहारिक स्वरूप बता पाऊँ, उसका अनुमान या कल्पना बता सकता हूँ। तो सर्वप्रथम यदि सतर्कता को देखेंगे तो कल भी शायद या परसों बात ये इसको रखा था मैंने कि व्यवहार में गलती को नहीं होने देना, है ना। सर्वप्रथम व्यवहार में अपराध को नहीं होने देना, पर धन पर नारी पर पुरुष पर पीड़ात्मक व्यवहार, है ना, दूसरे के जीने में हस्तक्षेप नहीं करना या नहीं होने देना या नहीं करना, ये जो है सतर्कता के रूप में हमको इसका व्यवहारिक स्वरूप दिखता है। वैसे ही संबंधों में जो निहित मूल्य है, जो निहित अपेक्षाएँ हैं, उसके विपरीत उसका उल्लंघन न करना, है ना, उसमें दायित्व कर्तव्यों को उसका पॉजिटिव पक्ष है ना, सकारात्मक भाषा क्या बनेगा, दायित्व कर्तव्यों को पहचान कर उनको निर्वाह कर पाना, और साथ में यदि सतर्कता में यदि किसी चीज़ को देखेंगे तो तन मन धन के सदुपयोग को बना के रखना, है ना। तो इस रूप में हम आ, हमको इस इस बात को देखना पड़ेगा, सतर्कता के व्यवहारिक स्वरूप को। सजगता का व्यवहारिक स्वरूप यदि देखेंगे, शायद इसी के आगे के चैप्टर उसमें लाइन में एक आएगा कि निद्रा में मानव जो है स्वयं के जड़ता का अनुभव करता है। तो जैसे मैंने एक बार श्रद्धेय बाबा जी Nagrajji से पूछा था कि साधना करते समय उनमें मैं कौन था, तो उन्होंने कहा वृत्ति या चित्त कुछ रहा होगा या बुद्धि रहा होगा। फिर मैंने पूछा आप जब सोते थे तो मैं मैं कौन था, है ना, आपको कुछ एहसास था कि आप हैं? तो उन्होंने कहा कि सोते समय भी हमारे में ये स्मरण बना रहा कि मैं आत्मा हूँ, भाषा ये दिया। हाँ, इसका तात्पर्य क्या है ये एक अलग मुद्दा है कि ये स्मरण क्यों बना रहा, भाषा के रूप में रहा कि अर्थ के रूप में रहा कि कामना के रूप में रहा, ये हम उस पर अभी नहीं जाएँगे, या अनुभव के रूप में रहा उसमें हम नहीं जाएँगे। परंतु उनका जो वाक्य है कि हम हमको ये स्मरण बना रहा कि मैं आत्मा हूँ। तो फिर मैंने पूछा कि उसके बाद साधना के बारे में पूछा, संयम के बारे में पूछा, साधना समय का हो गया तो समाधि में पूछा मैं कौन था उसमें, तो उन्होंने कहा कि समाधि का दृष्टा आत्मा था, परंतु उस समय वो ज्ञान नहीं था मेरे पास, संयम करने से पता चला कि समाधि का दृष्टा आत्मा है। ये दूसरा, तीसरा एक डेटा पॉइंट मिला। चौथा एक डेटा पॉइंट मिला, मैंने ये पूछा कि अभी आप जब सोते हैं तो आ, हम जैसे सोते हैं उसमें क्या भेद है? बोले अभी आप बेहोशी में सोते हो, हमको पता रहता है कि हम शरीर को सुला दिया हूँ। ये तो सजगता का मतलब है कि ये जागृत सुषुप्ति तथा स्वप्न अवस्था में, तो उसमें स्वप्न नहीं रहेगा, यथार्थ जो है विचार रहेगा। स्वप्न उसको कहेंगे जब आधारहीन कल्पना को स्वप्न नाम दिया है। तो इन तीनों स्थितियों में है ना, the waking, sleeping and dreaming state को देखने वाला एक इकाई बना रहता है। इसको हम सजगता का व्यवहारिक स्वरूप अभी मान सकते हैं। मैं स्वयं अपनी स्थिति को अभी ऐसा नहीं पाता हूँ, इसीलिए इसका कोई मैं आपको प्रामाणिक रूप से इसको नहीं बता पाऊंगा। और यही आगे जाके फिर बुद्धि में जो बोध है उसका भी दृष्टा आत्मा बन जाता है। तो हर समय फिर दृष्टापद प्रतिष्ठा हो जाने का मतलब ही है कि आत्मा हर समय बुद्धि का दृष्टा, बुद्धि हर समय चित्त का दृष्टा, चित्त हर समय मन तक तथा व्यवहार तक का दृष्टा बना ही हुआ है। तो ये सजगता का व्यवहारिक स्वरूप। सहजता इसी को कह रहे हैं। तो अध्ययन के विधि से जागृति के क्रम में यदि हम चलेंगे तो आत्मानुशासित जीवन के स्थिति से सजगता का प्रारंभ होकर अनुभव के स्थिति में सजगता पूर्ण होता है, ऐसा लिखा है।
है ना। तो इस परिपूर्ण सजगता के कारण क्या होता है, मध्यस्थ क्रिया पूर्णतया क्रियाशील हो जाता है जीवन में। तो अनुभव के प्रभाव में हर समय बुद्धि हमेशा हमेशा के लिए बना ही रहता है, मन तक, बुद्धि से लेकर मन तक। इसीलिए सारे जो जीवन की क्रियाएँ हैं ये सहजात्मक हो जाती हैं, उसमें कोई भी फिर अभी प्रयास या ध्यान देने की आवश्यकता या बने रहने की आवश्यकता नहीं रहती है, वो हर समय बना ही रहता है, क्योंकि एक बार मध्यस्थ क्रिया क्रियाशील हो गया तो बाकी क्रियाएँ अपने आप ही स्वतः ही उसमें नियंत्रित ही रहते हैं। उसमें संपूर्ण मानवीयतापूर्ण आचरण, जिसको हम 122 आचरण के रूप में अध्ययन करते हैं, वो सारे स्वभाव के रूप में बने ही रहते हैं। इसीलिए ऐसे जीवन या ऐसे वृत्ति या ऐसे व्यवहार, ऐसे स्वभाव को सहजात्मक कहा है। इसमें देर इज़ नो एफर्ट, है ना, इट इज़ नेचुरल, इसीलिए इसको सहज निष्ठा भी कहा है। हाँ, इसीलिए फिर अनुभव का अभ्यास दर्शन में सहज समाधि भी कहा है। ये जो समाधि है ये सहज समाधि है, ये बना ही रहता है सहजता के रूप में, इसके लिए कोई प्रयत्न या प्रयास नहीं रहा। इस रूप से सहज सजगता, सतर्कता तथा सहजता, ये तीन शब्द हमको मिले, है ना। तो इसको, इस पर थोड़ी सी बातचीत हमारी हमने प्रयत्न किया, है ना। आगे आप भी इस पर सोचेंगे। आगे शिक्षा प्रणाली एवं व्यवस्था पद्धति में सतर्कता योग्य क्षमता को जन सामान्य बनाने की व्यवस्था, तो ये अभी क्लियर हो गया। तो शिक्षा प्रणाली जिसको हम चेतना विकास मूल्य शिक्षा कह रहे हैं, उसमें जन सामान्य क्या बना सकते हैं? सतर्कता को बनाया जा सकता है, है ना। सर्वप्रथम सतर्कता क्या है कि हम अपराध ना करें, है ना। अपराध ना करें का मतलब केवल उसका व्यवहारिक पक्ष नहीं है, परंतु जीवन में जो भी क्रियाएं क्रियाशील हैं उसके प्रति भी हम सतर्क हो जाएं कि हमारे में ऐसे आस्वादन अपेक्षा है, हमारे में ऐसे विचार की अपेक्षा है। इसी को जागृति विधि साधना कहा है, है ना। वृत्ति जो है मन का मूल्यांकन कर पाए, चित्त वृत्ति का मूल्यांकन कर पाए, बुद्धि चित्त का मूल्यांकन कर पाए, यही साधना है। और ये फिर निर्णय पूर्वक ही होता है जीवन में। इसके लिए और कोई पद्धति इस दर्शन में दिया नहीं है कि ऐसा मंत्र जप करो या आंखें मूंद लो या संवेदना देखते रहो, है ना, या चार घंटे देखो या आठ घंटे देखो या दूसरों की संवेदना को देखो। इस प्रकार की कोई भी अभ्यास इस दर्शन में उस प्रकार की अभ्यास नहीं बताई गई है। यहाँ पर जो अभ्यास बताया गया है वो जीवन को समझना, तो श्रवण के बाद उसको निरीक्षण पूर्वक समझना, हम स्वजीवन ही जीवन के क्रिया को समझता है, इसीलिए सीधा सीधा किया जा सकता है। ये इस दर्शन में प्रस्ताव है। इसी को फिर हम चेतना विकास मूल्य शिक्षा विधि से प्रस्थापित कर सकते हैं, है ना। तो अभ्यास दर्शन में एक वाक्य आया था जब हम, ओ, आप में से जो लोग उस सत्र में भी थे, कि चिदानंद की सर्वसुलभ होने की संभावना है, है ना। इसका मतलब चित्त के प्रत्यावर्तन की स्थिरता की जो स्थिति है इसको शिक्षा में प्रस्थापित किया जा सकता है। ये शिक्षा विधि से संभव है, ऐसा आप तो पुरुष या अनुभव संपन्न व्यक्ति का एक उद्घोष है और वही चेतना विकास मूल्य शिक्षा कार्यक्रम के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है। इसका मतलब है अस्तित्व में जितने भी वास्तविकताएँ हैं उनके मूल्यों को समझना, गुण स्वभाव धर्म को समझना, इसको, इसके माध्यम से चेतना का विकास होता है। चेतना का सर्वप्रथम जो विकास होना है वो वृत्ति में दृष्टि के परिवर्तन, गुणात्मक परिवर्तन के रूप में होना है। उसके साथ चित्त में जो भी इच्छाएँ हैं उसके गुणात्मक परिवर्तन के रूप में होना है। उससे फिर चित्त की प्रत्यावर्तन संभव है, उससे फिर सतर्कता संभव है। तो ये एक प्रकार से शिक्षा पद्धति हमको समझ में आती है। इसके बाद जो पद्धति है उसका नाम दीक्षा है। वो दीक्षा संस्कार फिर अनुभव के लिए प्रस्तावित किया गया है, जो अभ्यास दर्शन में लिखा है। आगे, किसी अंश में सजगता एवं सतर्कता ज्ञान अवस्था की इकाई में पाई जाने वाली अविभाज्य क्षमता है, जिसकी पूर्णता के लिए वह विवश है। तो किसी क्षमता में सतर्कता तथा सजगता का कुछ भास, कुछ एक सेंस बना ही रहता है। हर आदमी ये स्वीकारता ही है, हम स्वीकारते ही हैं दिन में कि हम, मैं भी जगा हूँ और मैं हूँ, है ना। बिना कोई भी मानव जीवन का कार्यक्रम है अमानवीयता व्यतिक्रम। तो प्रिय प्रिय हिताहित लाभालाभ विधि से आहार निद्रा भय मैथुन पूर्वक अपने को स्वयं को शरीर मानकर जीना, इसको फिर अमानवीयता कह रहे हैं। न्याय न्याय धर्माधर्म दृष्टियों के साक्षात्कार पूर्वक उनका आचरण धीरता वीरता उदारता के रूप में तथा विषय प्रवृत्ति पुत्रेषणा वित्तेषणा लोकेशना के रूप में इसका ज्ञान होना तथा अभ्यास के रूप में इसका आचरण करना, यहाँ पर मानवीयता में सामाजिक कार्यक्रम के रूप में ये समझ में आता है। तो सामाजिक कार्यक्रम ये भी एक एक प्रश्न बनता है कि सामाजिक कार्यक्रम का तात्पर्य क्या है। आ, कुछ एक वर्ष पहले कहीं पर मैं कुछ बातचीत करता रहा तो किसी ने आ, तो सामाजिक कार्यक्रम की बात हुई और सामाजिकता की परिभाषा हुई, तो उसमें ऐसा फिर रिस्पॉन्स आया सुनने वालों से कि सामाजिक कार्यक्रम का, कार्यक्रम का मतलब समाज के लिए कुछ करना है ना। तो ये हमने अभी अपने से जोड़ लिया है, ये समाज कार्यक्रम नहीं है, सामाजिक कार्यक्रम है। सामाजिक कार्यक्रम का मतलब ही है संपूर्ण संबंध तथा संपर्कों को निर्वाह करना। तो हम व्यवहार परिवार के सीमा में करते हैं। सीमा का मतलब ये नहीं कि परिवार में ही केंद्रित हो गए और बाहर नहीं देखे। सीमा शब्द का ये मतलब नहीं कि संकीर्ण हो गया, परिवार के परिप्रेक्ष्य में किए हमने, है ना, और फिर उसी को फिर बाहर हम मित्र संबंध के रूप में या व्यवसाय संबंध के रूप में या व्यवस्था संबंध के रूप में बाहर देख सकते हैं। इस पूरी वस्तु को मिलाकर फिर सामाजिक कार्यक्रम के रूप में हम देखते हैं। जो व्यवस्था में भागीदारी वाला कार्यक्रम है, शिक्षा इत्यादि, वो इसी का फिर एक अंग बन जाता है। आगे इसमें ये लिखा है कि अतिमानवीयता ही आनंद का प्रमाण है, है ना। तो देव चेतना का ज्ञान, उससे संबंधित आचरण तथा दिव्य चेतना का ज्ञान तथा उससे संबंधित आचरण को अतिमानवीयता कहा है। उसमें से फिर आनंद की बात है, है ना। कि अतिमानवीयता लिखा है इधर, यहाँ दिव्य मानवीयता नहीं लिखा है। देव मानव तथा दिव्य मानव मिलकर फिर अतिमानव है, है ना। तो फिर एक बार फिर हम स्मरण करेंगे कि अनुभव की स्थिति में आनंद तथा परमानंद या आनंद की निरंतरता बन जाती है। उसके बाद मानव चेतना, देव चेतना, दिव्य चेतना के रूप में हम उसको प्रमाणित करते हैं। अंततः जब अनुभव प्रमाणित हो जाता है है ना, हमारे से किसी को बोध हुआ और उस बोध से फिर वो व्यक्ति स्वयं अनुभूत हो गया, तब हमारे अनुभव होने का फिर प्रमाण प्रस्तुत हुआ, उसके पहले वो नहीं हुआ। आज के दिन भी ऐसा ही है, आप बाबा जी के या Nagrajji के कई सारे हम आप ऑडियो या उसमें सुने ही होंगे कि जैसे हमको गणित पता है तो गणित हमने किसी को पढ़ाया और उसने किसी को पढ़ा दिया, तब हमारा गणित जो है प्रमाणित हुआ, नहीं तो वो पूर्णतया परंपरा के रूप में प्रमाणित नहीं हुआ। यहाँ प्रमाण का मतलब है परंपरा में कोई वस्तु आ जाना, तो वहाँ तक ही इसकी पूरी क्रम है। ऐसा नहीं कि अनुभव होने के बाद या साथ सारी चीज़ें रुक गई और उसके बाद जो है मुक्ति हो गई, मोक्ष हो गई। क्योंकि भारतवर्ष में हम लोग ये बात कर रहे हैं तो काफ़ी बार ये एक कल्पना जा सकती है कि मुक्ति का मतलब है कि इसके बाद जीने की आवश्यकता नहीं है, है ना, और, और ऐसे ही हम आ, मतलब छोड़ देंगे शरीर को। यहाँ पर ऐसी बात नहीं है इस दर्शन में। आगे, ज्ञान अवस्था ही निर्भ्रमता सहज निकटतम पद है, है ना, जीव में नहीं है। तो ये एक पहली बार थोड़ा सा उन्होंने जगह दिया है, है ना, कि तुम <laughs> मानव हो तो निकट हो गए, कम से कम जीव नहीं हो, ये एक अच्छी बात है, है ना। बाकी तो फिर तो माइनस में ही है जो वो है रिपोर्ट कार्ड। आगे, चैतन्य इकाई सहज प्रथम साधन शरीर ही है। चैतन्य इकाई की सर्वप्रथम साधन शरीर है। शरीर की सीमा में जो जागृति स्वप्न सुषुप्ति है वह विषय व राग की सीमा में गण्य है। हाँ, तो आज ये बहुत एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है गौर करना हमारा हम, हमारे लिए मनन करने के लिए, विचार करने के लिए। अभी जिसको हम दिन मानते हैं, रात मानते हैं, दिनचर्या मानते हैं, वो शरीर की अवस्था से जुड़ा हुआ है। तो शरीर का निद्रा में होना, शरीर का जागृत होना तथा शरीर मेधस के साथ स्वप्न देखना, यही हमारी फिर जिंदगी है, है ना। इससे बाहर, इससे भिन्न, इससे अलग कोई भी वास्तविकता हमको अभी ज्ञात नहीं है स्वयं के होने के बारे में। यहाँ पर ये लिखा है कि ये विषय व राग की सीमा में गण्य है। शरीर के प्रति राग के कारण ही हमारा होना शारीरिक सीमा के जागृति, स्वप्न तथा सुषुप्ति तक ही सीमित है। ये अभी जीवन वाले रेंज में नहीं आया, यदि यहीं तक सीमित है तो। यदि जीवन वाले रेंज में आता है, है ना, और उसके लिए फिर सजगता का होना आवश्यक बन जाता है, सजगता में फिर ये बाधा नहीं रहती, ऐसा हम मान सकते हैं। ये भी सजगता का एक व्यवहारिक स्वरूप हम सोच सकते हैं। आगे, शरीर का संचालक अर्थात चैतन्य क्रिया, आत्मा नहीं, पुरुष नहीं, महतत्व नहीं, मानस नहीं। शरीर का संचालक चैतन्य क्रिया संचालन क्रिया को रोकता है या कम करता है, तब शरीर निद्रा में रत होता है। ये वाक्य अपने में स्पष्ट है। तो पांचों इंद्रियों द्वारा जो भी इनपुट लेना पड़ता है उसको जीवन रोक लेता है शरीर से, इसी के वजह से शरीर जो है निद्रा में रत हो जाता है।
आगे, शरीर के अलावा अन्य सभी साधन शरीर द्वारा निर्मित हैं जो सामान्य एवं महत्वाकांक्षा, महत्वाकांक्षा में उपयोगी सिद्ध हुए हैं, जैसे ये लैपटॉप, फोन, घड़ी, कार। तो ये लाइन सुनने में तो बहुत आसान लगता है, इसको हम प्रैक्टिकली यदि देखेंगे तो इतना आसानी से भी नहीं भुलाया जाता है कि ये मेरी लैपटॉप है। तो आ, मेरी लैपटॉप की लैपटॉप है जिसका मैं उपयोग कर रहा हूँ, है ना, जिसका मुझे सुरक्षा करना है, जिसको मैं सही ढंग से उपयोग करूँगा, है ना। घर मेरा है कि घर है जिसका मैं उपयोग कर रहा हूँ। ये जो है बेसिक एक शिफ्टिंग हमको अपने दृष्टि में, हमारे देखने के नज़रिए में वस्तु के प्रति राग, शरीर के प्रति राग और शरीर से निर्मित वस्तु के प्रति राग, वो बैंक, बैंक बैलेंस तक, है ना, फिक्स डिपॉजिट तक, लॉकर तक और गहने तक, है ना, हर जगह तक गया है और, और आगे फिर नाम तक गया है। तो यही फिर एक प्रकार से अटैचमेंट या राग के रूप में यहाँ पर बताया गया है। आगे, साधन साध्य नहीं है, साध्य के लिए साधन आवश्यक है। तो एक लाइन में इसको पलट दिया। शरीर तथा शरीर से निर्मित जितने भी सामान्य आकांक्षा, महत्वाकांक्षाएं वस्तुएं हैं, ये अपने में साध्य नहीं है, है ना, ये का मात्र साधन है। साध्य तो जीवन की तृप्ति तथा जीवन की जागृति है, है ना, और ये सारे को हम फिर साधन के रूप में उपयोग करेंगे या करते हैं या करने की आवश्यकता है या अध्ययन अभ्यास पूर्वक कर पाना संभव है, जो भी हमारी स्थिति हो। आगे, संपूर्ण अविकसित विकसित के लिए साधन व विकसित अविकसित के लिए उपयोगी है, क्योंकि विकसित अविकसित में पूरकता सूत्र वर्तमान रहता ही है। ये भी काफी क्लियर है, है ना। तो संपूर्ण अविकसित विकसित के लिए साधन का मतलब अविकसित जो प्रकृति है, चैतन्य प्रकृति के लिए साधन के रूप में उपयोग होता है। जैसे जीव भी प्राण अवस्था को उपयोग करता है, मानव जीव तथा प्राण अवस्था दोनों को उपयोग करता है। और उसमें भी यदि देखेंगे तो विकसित मानव मतलब जागृत मानव अविकसित मानव का उपयोग किस अर्थ में करेगा? सदुपयोगिता के अर्थ में, प्रयोजनीयता के अर्थ में, यदि वो व्यक्ति चाहेगा तो। तो यदि हम शिष्य के रूप में प्रस्तुत होते हैं तो गुरु से कोई ये एक वो बनता है, एक, एक निर्देश, आदेश, संदेश मिलता है जो आ, हमारे लिए भी और मानव परंपरा के लिए भी और समाज के लिए भी उपयोगी सिद्ध हो सकता है। इससे फिर हम अपना, अपनी उपयोगिता को सिद्ध करते हैं। जैसे एक घर में एक छोटा बच्चा होता है तो उसके उपयोगिता को सिद्ध करने के लिए या बढ़ाने के लिए, उसके अभ्यास को बढ़ाने के लिए फिर हम उसको काम देते हैं। जैसे हमारे यहाँ अभी पाँच साल की दो बच्चे हैं, दोनों लड़कियाँ हैं, है ना, तो दोनों को फिर हम दिन में तीन चार बार कुछ काम दे देते हैं, तुम कपड़ा धो लो, है ना, बर्तन मांज लो। तो उस रूप से उनकी उपयोगिता और साथ में उनका अभ्यास, काम करने की प्रवृत्ति, मानसिकता सब बने, उसके लिए फिर उनको एक प्रकार से शिक्षा के रूप में फिर वो उपयोग हमको समझना चाहिए। साधन को साध्य समझना ही अज्ञान है, ये क्लियर है। जड़ में चिंतन क्रिया नहीं है।
एक इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है। ये नहीं लिखा जड़ में विचार नहीं है, ये नहीं लिखा जड़ में आशा नहीं है। तो कल मैंने जब पढ़ा था इसको परसों, तो उस लाइन से जो मुझे ध्यान में आया वो आपके सामने रखूं। वो आप सोच के देखिए कि चिंतन के अलावा जितनी भी क्रिया हैं, विश्लेषण, आस्वादन तथा चित्रण, इसके जैसे चीज़ें हमको मेधस युक्त और जीवन मुक्त, मतलब जिसमें जीवन नहीं है, वैसे मेधस युक्त जीवों में दिखता है। जैसे एक मधुमक्खी को यदि हम लेंगे तो मधुमक्खी एक बहुत एक निश्चित आस्वादन करता हुआ नजर आता है, है ना, वो एक पर्टिकुलर फूल में जाके नेक्टर को लेता है, तो आस्वादन क्रिया तो उसमें भी दिखता ही है। फिर मधुमक्खी जिस स्पीड से कहीं से एक जगह से दूसरे जगह नेविगेट करता है, कभी भी गलती से वो टकरा गया ये हम नहीं पाते हैं। तो ये जो कैलकुलेशन है ये एक्चुअली मेधस में ही हो रहा है। ये एक प्रकार से वृत्ति तथा विश्लेषण के संबंधित है, ये नहीं कह रहा हूँ उसमें वृत्ति विश्लेषण होता है, है ना, पर वैसा कुछ होना पड़ेगा, नहीं तो कैलकुलेशन के बिना आप नेविगेशन कर ही नहीं सकते ना। You have to calculate speed and locomotion and you know everything, speed at which the wings have to flutter, और कितने, कितना वो छत्ते के कितने पास आके स्लो डाउन करना है, है ना। एकदम हाई स्पीड में आया तो एकदम छत्ते में आके टकरा जाएगा, है ना, और लो स्पीड में आया तो पहले ही गिर जाएगा। तो उसमें आके लैंड करना अपने में कितनी एक फाइन कैलकुलेशन उसमें होती होगी। यदि हमको एक इतना बड़ा ड्रोन भी बनाना है जो उस स्पीड में उतना एक्यूरेसी से जाके किसी एक चीज़ में बिना उस छत्ते को हर्ट किए रखना है, तो हम सोच कल्पना कर सकते हैं कि कितनी फाइन उसके लिए कैलकुलेशन की आवश्यकता है। उसमें वैसे ही स्मरण मेमोरी के रूप में दिखता है कि वो अपने ही छत्ते में उसी छेद में वापस जाता है, किसी दूसरे बगल वाले के छत्ते में चले गया या भटक के दूसरे वाले आ, मतलब लोकेशन में चले गया, ऐसा होता हुआ दिखता नहीं। तो हमको जड़ प्रकृति में भी जो मेधस युक्त है ना, और जिसमें जीवन है, जीवन सहित रहित दोनों में ही देख सकते हैं, चयन, आस्वादन, कैलकुलेशन है ना, और स्मरण, ये तीनों चीजें दिखती हैं, परंतु चिंतन दिखेगा नहीं। तो फाइनली दी डीमार्केटिंग लाइन चैतन्य और जड़ में यदि देखेंगे बहुत क्लियरली is the चिंतन क्रिया। बाकी कल्पनाशीलता, कर्म स्वतंत्रता तो है ही साढ़े चार या पांच क्रिया की सीमा में, परंतु चिंतन एक ऐसी एक्टिविटी है जो जड़ में बिल्कुल ही नहीं पाया जाता। तो ये भी शोध के लिए एक बड़ा बिंदु बन जाता है, जो अभी आधुनिक विज्ञान में एक काफ़ी वर्षों से शोध चल ही रहा है कि कॉन्शियसनेस क्या है, मेधस में है या मेधस से भिन्न कोई वास्तविकता को हम कह रहे हैं कॉन्शियसनेस, फिर वो वस्तु के रूप में क्या है, उसको कैसे पहचाने। उसमें यदि देखेंगे तो मानने की क्रिया कॉन्शियसनेस में ही होती है, वो जड़ में नहीं होती, केवल पहचानना निर्वाह करना ही होता है उसमें, और उस, उसको भी फाइनली स्टडी करने की आवश्यकता है। बट बहुत जो क्लियरली डिमार्केटिंग लाइन है वो चिंतन की ही एक्टिविटी है, ब्रेन तथा कॉन्शियसनेस। आगे।
प्रत्यक्ष अधिक अनुमान क्षमता ही चिंतन का प्रधान लक्षण है। देखिए, इसमें चिंतन को परिभाषित भी कर दिया। प्रत्यक्ष रूप से जो दिखता है उससे अधिक जो अनुमान क्षमता बनता है, ये चिंतन का प्रधान लक्षण है। ये केवल कल्पनाशीलता का भी उपज हो भी सकता है, परंतु कल्पनाशीलता होने के लिए भी चिंतन क्रिया जीवन में बना ही हुआ है। तो इसका हम तात्पर्य ऐसा भी ले सकते हैं, एक संभावना के रूप में रख रहा हूँ, इसका कोई निर्णयात्मक जगह पर नहीं हूँ मैं, कि चिंतन क्रिया होने मात्र से कल्पनाशीलता की होने की संभावना बनता है है ना। तो जीवन में होने मात्र से कल्पनाशीलता इसीलिए बना ही रहता है है ना। और इसीलिए फिर उसके अनुमान, प्रत्यक्ष से अधिक का अनुमान मानव कर सकता है। जैसे एक एग्जाम्पल, जैसे अभी मार्स का लैंडिंग भारत ने ट्राई किया है ना, या मार्स का लैंडिंग, मार्स रोवर तो नासा अमेरिकन ये तो पहले से है ही, या चाँद पर लैंड किया, तो जो चाँद है वो तो प्रत्यक्ष रूप में मैक्सिमम टेलीस्कोप से जो देख सकते देख सकते देख ही सकते हैं, परंतु वहाँ का वायुमंडल का अनुमान कर पाना, वहाँ के ग्रेविटेशनल फोर्स का को एस्टिमेट कर पाना, कौन से हाइट पर ग्रेविटेशनल फोर्स कितनी होगी, उसकी रेंज, स्पीड, गति, उसकी तुलना में फिर स्पेसक्राफ्ट की क्या गति, फिर उसकी पूरी कंट्रोल सिस्टम को यहाँ से उसको आ, कर पाना, है ना। और भारत भी इसको करता ही है अभी, है ना, सैटेलाइट लॉन्च करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। तो ये जो अनुमान क्रिया है यदि हम देखेंगे, ये प्रत्यक्ष से अधिक बिल्कुल ही है। ये एक एक्सट्रीम एग्जाम्पल है। आ, हर आदमी स्पेस इंजीनियरिंग एंड है ना एरोस्पेस उसमें डायनामिक्स में नहीं कल्पनाशीलता दौड़ाता है, सामान्य भी रोजमर्रा के उदाहरण इसमें हम ले सकते हैं। आगे, यह क्रम तब तक रहेगा, कौन सा क्रम? प्रत्यक्ष से अधिक अनुमान का क्रम, जब तक समग्र प्रकृति के प्रति रहस्यता का अभाव न हो जाए। मतलब संपूर्ण दर्शन जब तक नहीं होता है तब तक ये जो प्रत्यक्ष से अधिक अनुमान की क्षमता बनी ही रहती है। इसका मतलब स्वभाव धर्म या वस्तुगत सत्य का बोध होने पर्यंत ये बना ही रहेगा। आगे, जो जिसको अस्तित्व के प्रति, जो जिसके अस्तित्व के प्रति निर्भ्रम न होते हुए भी उसके अस्तित्व को स्वीकारता है वही अनुमान। ठीक है, तो जैसे हमने स्वीकार लिया है कि अनुभव होता है और अनुभव के बारे में हम लोग कितना अभी 10-12 घंटा बात कर लिए। अनुभव होता है नहीं होता है अंततः कैसा पता चलेगा? जिस दिन अनुभव है उसी दिन उसकी साक्षी है कि अनुभव हुआ, है ना। तब तक यही है कि मैं किसी से मिला जिन्होंने कहा कि उनको अनुभव हुआ और मैं उन पर विश्वास करता हूँ, और उसके कारण इतने सारे हैं। विश्वास का कारण हर आदमी अपना कोई तर्क बना ही लेता है किसी वस्तु को विश्वास करने के लिए। प्रत्यक्ष अनुमान आगम विधि से हम विश्वास कर सकते हैं, है ना। तो कुछ अनुमानात्मक भी विश्वास होता है, कुछ विश्वास आगम श्रेणी का भी हो सकता है, परंतु वो विश्वास स्वयं का विश्वास कब होगा? जब तक स्वयं हम निर्भ्रम न हो, है ना, तब तक उसके अस्तित्व को हम जो स्वीकारता है उसी का नाम अनुमान है। पुनः एक जो है स्लेज हैमर डेफिनेशन है ना, हथौड़ात्मक परिभाषा।
चैतन्य इकाई ही अनुभव पूर्वक जागृत है। ठीक, तो जागृत कौन हुआ? अस्तित्व जागृत नहीं हुआ, चैतन्य इकाई संपूर्णता में जागृत हुई। आत्मा भी जागृत हुआ, बट उसके बाद उसके साथ बुद्धि, चित्त, वृत्ति तथा मन भी जागृत हुए। केवल पुरुष जागृत हो गया, केवल आत्मा जागृत हो गया, बाकी हट गया, आत्मा जागृत हो गया और गायब हो गया, अब बने दिखेगा ही नहीं, बने ही नहीं रहेगा, है ना। और इस टाइप की चीज़ें यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा है। दिव्य मानव पूर्ण जागृत, देव मानव तथा मानव जागृत, अमानवीय मानव अल्प जागृत तथा जीव मात्र अजागृत है। आगे उसका बताते हैं उसका क्या कारण है ऐसा बोलने का। मानव जागृत का तात्पर्य क्रियापूर्णता में जागृत। तो मानव जागृत का तात्पर्य क्रियापूर्णता में जागृत का मतलब क्या है? मानव से संबंधित जो ज्ञान तथा आचरण है, है ना, उसमें जागृत हो जाने का मतलब है सतर्कता, प्रबुद्धता, अभयता तथा सामाजिकता के प्रति, न्याय अन्याय, धर्माधर्म, सत्यासत्य दृष्टि के प्रति जागृत हो जाना। हाँ, ये मानव का ज्ञान हुआ। इसके बाद देव मानव जागृत का तात्पर्य क्रियापूर्णता में परिपूर्ण, ये जो अभयता, सामाजिकता है ना, ये सारी जो चीज़ें हैं इसमें परिपूर्ण हो जाना, समाधानित हो जाना, है ना, व्यवस्था तथा धर्म में स्थित हो जाना, ये जो है क्रियापूर्णता में परिपूर्ण वह आचरण पूर्णता में जागृत। मतलब ये जो स्थिति है इसमें आचरण पूर्णता के भी ज्ञान या प्रतीति बनी ही रहती है। दिव्य मानव पूर्ण जागृत का तात्पर्य क्रिया व आचरण पूर्णता में परिपूर्ण व प्रमाण। तो क्रिया पूर्णता में तो संपूर्णता प्राप्त कर ही लिया, आचरण पूर्णता में भी संपूर्णता को प्राप्त कर लिया। इसका पहले ज्ञान हो जाना, इसका मतलब अनुभव हो जाना, उसके बाद उसका प्रमाणित करना। तो इसी पैराग्राफ को हम अध्ययन विधि तथा अनुभव मूलक विधि में प्रमाणित करने के क्रम से हम समझ सकते हैं। ठीक है, तो अमानवीय मानव को फिर अल्प जागृत का है। तो यहाँ पर आप स्मरण कर, कर सकते हैं हम लोग कि मानव व्यवहार दर्शन में इसको बुद्धि की अवस्था के रूप में लिखा है, है ना। मानव में बुद्धि को तीन अवस्थाओं में पाया जाता है। एक अल्प जागृत जिसमें मन और वृत्ति चित्त तंत्रित रहते हैं। दूसरा अर्ध जागृत, मन वृत्ति चित्त जो है बुद्धि तंत्रित रहते हैं, ये आत्मविमुख बोध के स्थिति में है। और आत्मबोध सहित संकल्प में आत्मानुशासित बुद्धि चित्त वृत्ति तथा मन को जागृत तथा उसके बाद पूर्ण जागृत की संज्ञा दी जाती है। और इन्हीं स्थितियों का फिर अनुभव मूलक विधि से हम इसको प्रमाणित करते हैं। किसको? सतर्कता, सामाजिकता, अभयता को, उसके बाद जागृति पूर्णता को, है ना, दया, कृपा, करुणा के रूप में, जो मैंने इसके पहले भी निवेदन किया था कि दिव्य मानव प्रमाणित हो जाने का मतलब अनुभव ट्रांसफर हो जाना। तो अनुभव ट्रांसफर होने तक फिर संकल्प बना ही रहता होगा ऐसे जीवन में, उसके बाद उनके स्वेच्छा पर है इसके बाद शरीर यात्रा लेना है कि नहीं लेना, ये हम इसको हर समय हम स्मरण में रखेंगे। आगे।
चैतन्य पद के अनंतर ही जागृति और सतर्कता की बाध्यताएँ हैं, इसीलिए आप हम बाध्य हैं क्योंकि चैतन्य बन चुके हैं, अब इसका कुछ कर भी नहीं सकते। सतर्कता ही विवेक है, यही आत्मा का अमरत्व, शरीर का नश्वरत्व एवं व्यवहार के नियम का निर्णय करने योग्य योग्यता, क्षमता एवं व्यवहार करने योग्य योग्यता है। तो सतर्कता को फिर विवेक कह रहे हैं। इसका मतलब है कि जीवन या आत्मा का अमरत्व, आत्मा का अमरत्व कब कहना बनेगा? सतर्कता में अनुभव मूलक विधि से आत्मा के अमरत्व का साक्षी है, उसके पहले जीवन के अमरत्व का साक्षी बनता है। तो अवधारणा में जीवन के अमरत्व का बोध होना, उसके बाद फिर आत्मा के अमरत्व जो है अंततः ये जो है अनुभव में ही बनता है। इसी को हम कुछ अध्यायों के पहले हम स्मरण कर सकते हैं, बुद्धि को अजय तथा आत्मा को अमर का है, है ना। बुद्धि का अजयत्व तथा आत्मा का अमरत्व के बारे में बात की गई थी। तो अनुभव मूलक विधि से ही फिर आत्मा के अमरत्व का साक्षी है, उसके पहले जीवन के अमरत्व का भाषा आया है। शरीर का नश्वरत्व एवं व्यवहार के नियम का निर्णय पहले भी रहता है, अनुभव मूलक विधि से फिर ये प्रमाणित होता है। इससे संपन्न इसको निर्वाह करने या निर्णय करने योग्य योग्यता, क्षमता एवं व्यवहार करने योग्यता है, इसी को फिर सतर्कता कह रहे हैं। सतर्कता की अंतिम उपलब्धि समाधान है और सजगता की अंतिम उपलब्धि ही परमानंद है, जिसमें निरंतर। ठीक, ये भी मुझे लगता है अभी आपको काफ़ी क्लियर, हम, हमने थोड़ा सा बात किया था इस पर। सतर्कता की अंतिम उपलब्धि समाधान, बुद्धि के जागृति के साथ चित्त तथा वृत्ति का नियंत्रित हो जाना ये सतर्कता है, तथा बुद्धि के अनुसार चित्त का संपूर्णतया नियंत्रित हो जाना यह सजगता है। इसीलिए चित्त जब पूर्णतया बुद्धि के अनुसार नियंत्रित हो जाता है और बुद्धि भी आत्मा के अनुसार के पूर्व होना आवश्यक है, या उसके साथ बुद्धि आत्मा के संकेत अनुसार पूर्णतया नियंत्रित हो जाना, इसीलिए सजगता की अंतिम उपलब्धि परमानंद है, जिसका अनुभव आत्मा करता है, इसका बोध बुद्धि में होता है, उसका नाम फिर आनंद है, है ना। तो जब सुख शांति संतोष आनंद कहते हैं तो पहले आनंद की प्रतीति, उसके बाद या आनंद हो जाना, उसके बाद आनंद की निरंतरता के लिए अनुभव होता है, फिर परमानंद अनुभव में बना ही रहता है और जीवन में भोगने के रूप में मन, वृत्ति, चित्त तथा ये सुख शांति संतोष तथा आनंद बना रहता है। इसीलिए सुख शांति संतोष आनंद को फिर ये कहा है, क्या नाम है, जीवन मूल्य। फिर भी running out of time, I hope not, पंद्रह मिनट है, how much do we have, okay last page. आज थोड़ा सा मेरी बोलने की भी गति धीमी रही, इतनी पेज आगे। सतर्कता की अंतिम उपलब्धि ये किया हो गया, ठीक है। स्वयं की ब्रह्म में ओत प्रोत स्थिति सत्य ज्ञान में निरंतरता ही परमानंद। तो इसको स्पष्ट कर रहे हैं, स्वयं भीगे रहने का अनुभव होता है, इसी को फिर ओत प्रोत कहे हैं। हम ओत प्रोत को ओत प्रोत भाषा के रूप में रखेंगे, उसको मैं व्याख्या देने नहीं जाऊंगा क्योंकि वो फिर हमारा कविता बन जाएगा। ओत प्रोत स्थिति का मतलब है भीगे घिरे डूबे रहने की जो स्थिति है, सत्य ज्ञान में निरंतरता की जो स्थिति है, इसका नाम परमानंद है। इसका भोक्ता जो है स्वयं आत्मा है। परमानंद निरंतरता में दया कृपा करुणा निसृत होती है। कि निरंतरता में दया कृपा करुणा निसृत भी होती है और यह प्रमाणित करने के क्रम में मानव चेतना, देव चेतना, दिव्य चेतना में फाइनली करुणा या दया कृपा करुणा जो है प्रमाणित हुई, क्योंकि अनुभव जब तक ट्रांसफ़र नहीं हुआ हमारे दया कृपा करुणा का भी बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए, परंतु पूर्णतया प्रमाण तब मिला हमारे ही करुणा का, है ना, या दया का जो है। अच्छा, रास्ता आ गया स्वयं ठीक है, तो कहाँ थे? ठीक है, अविकसित के विकास के लिए सर्वाधिक उपयोगी होना, कृपा के रूप में तथा करुणा के रूप में योग्यता को बढ़ाना अर्थात या पात्रता को विकसित करना, है ना। वो कैसे होता है उसके लिए आप श्रद्धेय Nagrajji के साथ जो वीडियो हुए हैं उसमें यदि डांटने की कार्यक्रम चलती है तो that is कृपा एंड करुणा इन एक्शन, डांटना बराबर कृपा करुणा इन जेस्ट, परंतु उससे अधिक होता भी है, परंतु वीडियो में आप उसके कुछ लाइव जो सेशंस हैं वो आप देख सकते हैं। तो वीडियो भी एक्चुअली हम ही लोग उसके लिए जिम्मेदार हैं और उसमें किसी कारणवश कुछ ना कुछ डिले होता ही गया है। तो हर वर्ष मुझे लगता है कि इस वर्ष हम उसको पूरा कर देंगे। कुछ अच्छे वीडियोस हैं, होपफुली वायरस ख़त्म होते होते हम उसकी भी तैयारी हो जाएगी इस वर्ष। आगे अध्ययन अभ्यास अनुभव प्रक्रिया ज्ञान अवस्था में प्रसिद्ध है, ये क्लियर है। ब्रह्म इसका मतलब पूर्ण स्थितिपूर्ण सत्ता में अनुभव प्रमाण सहित इंगित किया है, साथ ही प्रकृति की चारों अवस्थाओं के विश्लेषण को व्यवहार प्रमाण सहित व्याख्याहित किया है और प्रयोग प्रमाण को भी स्वीकारा है। तो इन तीनों, तो एक तो कह रहे हैं मुझे ब्रह्म ज्ञान हुआ है, उसको उसके अनुभव को मैं प्रमाणित किया हूँ और उसके ओर मैंने उसको इंगित भी किया है, एक वाक्य। साथ में प्रकृति के चारों अवस्थाओं को विश्लेषण पूर्वक को मैं विश्लेषित किया हूँ, का मतलब रूप गुण स्वभाव धर्म है ना, उसमें नियम नियंत्रण संतुलन है ना, सम विषम मध्यस्थ जितनी भी चीज़ें हैं वो सारा उसका विश्लेषण है, ठीक है, और व्यवहार प्रमाण सहित व्याख्याहित किया। तो ये चारों अवस्थाएँ हैं, इसीलिए व्यवहार संभव है, इसीलिए कार्य संभव है। यदि चार अवस्था है ही नहीं, यदि हम ये बोल दें कि मानव हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है या नहीं होता है, या उसकी कोई स्थायी अस्तित्व नहीं है, तो उसके साथ निर्वाह करने की कोई बात बनती ही नहीं है ना। जिस वस्तु का स्थायित्व नहीं है उसके ऊपर मैं समय क्यों बर्बाद करूं, क्यों मैं समय वेस्ट करूँ? जो स्थायी वस्तु है उसी के लिए मैं सोचूं। स्थायी वस्तु एक ही है, जो पूर्ण है, जो ब्रह्म है। तो व्यवहार करने का, चाहे अध्ययन विधि से या अनुभव मूलक विधि से, व्यवहार करने की कोई भी गुंजाइश बनती नहीं जब तक हम क्रिया के अस्तित्व को नहीं स्वीकारते हैं। और क्रिया के साथ इंटरैक्ट करने के लिए या व्यवहार करने के लिए उसके रूप, गुण, स्वभाव, धर्म को समझे बिना उस क्रिया के साथ पूर्णतः हम व्यवहार करना संभव है ही नहीं। तो किस इकाई के साथ मैं व्यवहार कर रहा हूँ, जीवन के प्रतिपादन के साथ ही स्पष्ट होता है, है ना। तो जीवन सहित एक मानव के साथ मैं व्यवहार कर रहा हूँ, तो जो भी अच्छा बुरा लग रहा है, जो भी उसके विकास में या तो मैं सहायक हो रहा हूँ या गत्यावरोध पैदा कर रहा हूँ, ये जो पूरी बात है ये उस जीवन के संदर्भ में है। ये बहुत क्लियरली इस दर्शन में डिमार्केट होने के कारण मेरे अनुसार व्यवहार की क्रिया पूर्णतया समझ में आती है। नहीं तो व्यवहार किससे कर रहे हैं समझ ही नहीं आता है, क्योंकि ये जी जो दिख रहा है वो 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 मतलब वास्तविकता नहीं है और वो सामयिक है, और जो अनुभव है, जो आत्मा है वो स्थायी है, और आत्मा के साथ व्यवहार करना कुछ बनता नहीं, की आवश्यकता ही नहीं है, तो व्यवहार हम करेंगे किससे, है ना। और आत्मा अपने में बना हुआ है, है ना, और बाकी क्रियाएँ नहीं है, इसको भी किसको बोलेंगे? आत्मा को तो वापस बोल नहीं सकते, आदमी को ही वापस बोलना पड़ेगा। तो ये एक बहुत ही एक डिफिकल्ट एक प्रोपोजिशन, एक बहुत डिफिकल्ट लॉजिकल एक कंडीशन में भारतीय परंपरा रहा है मेरे अनुसार। ये थोड़ा सा हम तुलनात्मक अध्ययन में चले गए, इससे ये एकमात्र प्रतिपादन है ना, जीवन का अविभाज्य क्रियाओं के रूप में होने मात्र से और चैतन्य इकाई के होने से rid our self of a very intractable problem, एक बहुत बड़ी एक इंट्रैक्टेबल एक आध्यात्मिक है ना, बौद्धिक और तार्किक प्रॉब्लम रही है, जिससे हम छुटकारा पा पाए हैं। तो हम किससे व्यवहार कर रहे हैं ये भी पता चलता है, उसमें अपेक्षा क्या है ये भी पता चलने की संभावना है, हम पूरा कर पाए कि नहीं इसकी भी संभावना है, और ये जो हम कर रहे हैं ये हमारे जागृति से जुड़ा हुआ है और उसी के अनुकूल है, इसकी भी आश्वासन हमको इस दर्शन से मिलती है। तो इसमें प्रयोग प्रमाण को भी स्वीकारा है। कुछ ही कल शायद ये बात आई थी कि वस्तुगत सत्य की उद्घाटन जो है उसको फिर प्रयोग कह रहे हैं। तो प्रयोग का मतलब केवल आ, मिट्टी पत्थर से करने वाली चीज़ों तक सीमित नहीं है। जो भी हम व्यवस्था में करते हैं, सामान्य आकांक्षा, महत्वाकांक्षा संबंधी वस्तुओं का उपयोग, उपार्जन, ये सारा ही प्रयोग है। तो प्रयोग प्रमाण का फिर तात्पर्य क्या बनता है? नियम, नियंत्रण, संतुलन, न्याय, धर्म, सत्य के ज्ञान के साथ जो वस्तु की उपयोगिता का निर्णय होता है, जो विवेक सम्मत विज्ञान के रूप में होता है, प्रयोग है। तो क्या प्रमाणित हुआ प्रयोग के माध्यम से? हमारा जो है नियमों के प्रति जो स्वीकृति है तथा सत्य के प्रति सत्य का जो ज्ञान है और व्यवस्था का जो ज्ञान है, वो हमारे प्रयोग का व्यवस्था अनुकूल होने से उसकी प्रमाण मिली।
नहीं तो दृश्य के रूप में, प्रत्यक्ष रूप में तो यही दिखेगा कि मैंने भी एक चाकू बनाया और एक आदमी पहले से चाकू बनाया, बनाता रहा, केवल हमारे में जो है वो एक दृष्टि जुड़ी ही रही है, जुड़ी ही हुई है कि वो चाकू का उपयोगिता तथा उसकी उपादेयता क्या है, है ना। और इस, इस रूप में ऑब्वियसली एक अनुभव संपन्न व्यक्ति है ना, न्यूक्लियर वेपन्स लैब में भी नहीं काम कर सकते हैं, ना ही शायद डीजल के रिसर्च में जाएंगे। तो ये भी फिर प्रयोग में विवेकात्मक विज्ञान के रूप में हमको समझ में आता है, जिसके आधार पर सर्वमंगल कार्यक्रम अर्थात मानव जीवन में अभिधात्मक कार्यक्रम निर्विवाद रूप में स्पष्ट हुआ है, जो पूर्णतया व्यवहारिक है, है ना। यह सर्वसुलभ होने की कामना है, जिससे बाकी आप पढ़ ही सकते हैं। का स्वर्ग होना तथा मानव का देवता होना, धर्म या व्यवस्था या समाधान सफल होना तथा नित्य मंगल होना। काफ़ी स्पेक्टेकुलरली रिटन बुक ये कहना बनता है। मेरे पास हिंदी में इसके लिए भाषा नहीं है, बट वेरी स्पेक्टेकुलरली रिटन। तो बढ़िया हो गया। तो इसी के साथ अनुभव दर्शन के चार पांच अध्याय हम लोग साथ में पूरा किए, और के पूर्व में Rakesh Gupta जी का रहा और साधन भाई का रहा। उसके पहले बहुत सारे पुस्तकों, कम से कम मेरे अनुमान बीस तीस चालीस लोग शायद प्रस्तुत हो गए होंगे, मैं देख नहीं पाया अभी तक, आगे कभी देखूंगा फ्री समय में, ऐसा सोचा हूँ। इसमें आगे कल राकेश भाई ने आपको ये स्पष्ट करने के लिए निवेदन किया था कि अभी सप्ताह भर का शायद ब्रेक होगा, उसके बाद के क्रम को वो वो टेलीग्राम वाले ग्रुप या किसी व्हाट्सएप ग्रुप में आप तक बताया जाएगा। तब तक के लिए सप्ताह भर कम से कम का विराम, जो भी डेट है वो खुद उसको आपको बताएंगे। दूसरा, फिर कल लेकर आज तक कुछ क्वेश्चंस आए थे, we have about thirty five minutes, तो उसको पूरा कर लेंगे। राकेश भाई ने मुझसे ये भी कहा था कि मैं इस स्क्रीन को फिर छोटा कर दूं, तो ये ये वाले स्क्रीन को हम छोटा कर देंगे, ये कोने में चले जाएगा। आयोजक के, के अनुसार, निर्देश अनुसार या उपदेश अनुसार ये मैं बड़ा हो गया। बढ़िया, आ गया मैं, आ गया। ये कैसे करना है, गुंजन पनारा है इधर मानव तीर्थ में, उन्होंने मुझे बताया, तो उनसे मैं सिखाऊं। तो कल से जो प्रश्न आए उसको हम ले लेंगे, अभी आधा घंटा है हमारे पास। एक लिखा है, दर्शन, अनुभव, ज्ञान तथा जागृति में अंतर क्या है?
ठीक है, तो दर्शन जो है प्रकृति का होता है। तो दर्शन करने का मतलब ही है प्रकृति के किसी आयामों के प्रति ज्ञात होना। जैसे हम बोलते हैं, जैसे मंदिर जाते हैं लोग या बोलते हैं वहाँ पर गया मैं, मैं मैंने उसका दर्शन किया। दर्शन किया का मतलब रूप से ज्ञात हुए, है ना। रूप जो है हमको दिखा उस वस्तु का। जैसे आप हम एक मतलब आप मेरा मत लीजिए, ये रूप का अभी दर्शन कर रहे हैं। वैसे ही गुणों का भी दर्शन होता है, स्वभाव का भी दर्शन होता है और धर्म का भी दर्शन होता है। रूप जो है ये आंखों के सीमा में उसका आंशिक भाग आता है चित्रण की क्रिया तक। तो चित्रण तक जीवन कुछ देख पाता है, कुछ दर्शन कर पाता है प्रकृति का। प्रकृति के शेष आयामों के दर्शन करने के लिए जीवन के जो बचे हुए जो क्रिया है उनका उपयोग करना पड़ता है, साक्षात करना पड़ता है, है ना, चित्त के चिंतन क्षेत्र में तथा बुद्धि का उपयोग करना पड़ता है, तभी जाके दर्शन पूरा होता है। उसी को फिर अस्तित्व दर्शन कह रहे हैं। और अंततः दर्शन पूरा होने के लिए वो अनुभव भी आवश्यक है। दर्शन का एक भाग अनुभव मूलक बोध के लिए उसकी एक लास्ट एक माइल या एक लास्ट कंप्लीशन सत्य के साथ उसको दर्शन और ज्ञान दोनों उस जगह पर फ्यूज हो जाएगा, तो वो फ्यूजन का पॉइंट है। तो ये दर्शन का मतलब है। दर्शन मुझे याद है, मुझे बहुत सारी परिभाषाएं वैसे याद नहीं रहती हैं या याद नहीं किया हूँ, परंतु दर्शन का परिभाषा बहुत ही जोरदार है, मुझे शायद वो याद है। उसमें लिखा है परिभाषा संहिता में, दर्शक द्वारा दृश्य को दृष्टि सहित यथावत जानने मानने का नाम दर्शन है। बहुत ही शानदार परिभाषा। जागृति, जागृति का मतलब, अंततः जागृति का मतलब है कि अनुभव हो जाना। इसका मतलब अस्तित्व में जितनी भी वास्तविकताएं हैं उन सभी के प्रति पूर्ण ज्ञान संपन्न हो जाना, चेतना का स्तर को प्राप्त कर लेना, इसका नाम जागृति है। तो इसके पहले फिर क्या है, जागृति क्रम है। जागृति क्रम में क्या होता है कि वृत्ति जो है मन के प्रति जागृत होना, सर्वप्रथम जागृति। के पूर्व में किसी जागृति के बारे में बात करेंगे तो मन जो है व्यवहार के प्रति जागृत होता है। तो अभी भी हर मानव व्यवहार करता ही है, परंतु यूजुअली हम देखते हैं कि हमारा व्यवहार किया हुआ हम ही को याद नहीं रहता, हमारा हम ही को याद नहीं रहता, हमारा सोचा हुआ हम ही को याद नहीं रहता। इसका मतलब क्या हुआ, हम जीवन में किसी एक क्रिया में कोई घटना घटित हो रही है, उसकी पूर्व की क्रिया, उसकी जो गुरु क्रिया है उसको देख नहीं पा रही है, इसीलिए हमको ही पता नहीं चल रहा है। मुझे जब कोई वस्तु पता चलती है, इसका मतलब मुझ में ही कोई गुरु वस्तु जो है, मुझ में ही किसी लघु वस्तु का दृष्टा बन गया है और उस गुरु वस्तु में उससे संबंधित ज्ञान प्रत्यावर्तन के रूप में मैंने उसको ज्ञात किया है या प्राप्त किया है। तो ये जागृति क्रम का मतलब है कि मन जो है वृत्ति के प्रति जागृत हो जाए, मन वृत्ति में अनुभूत होना और वृत्ति मन का दृष्टा बने रहना, वैसे ही वृत्ति चित्त में अनुभूत होना और चित्त जो है वृत्ति का दृष्टा बने रहना, वैसे ही चित्त बुद्धि में अनुभूत होना, है ना, या अनुभूत होने योग्य होना, इसी घटना का नाम साक्षात्कार या प्रतीति है। और बुद्धि उस समय फिर चित्त का दृष्टा बन जाता है। उसी रूप में बुद्धि आत्मा में अनुभव करना, इसी का नाम आत्मबोध है। उस समय आत्मा को बुद्धि, आत्मा का पूर्ण दृष्टा बुद्धि हो जाता है, ये बुद्धि का दृष्टा आत्मा हो जाता है और इसका ज्ञान बुद्धि को रहता है। उसके पहले आत्मा को उसका ज्ञान, बुद्धि को उसका ज्ञान नहीं रहता है कि आत्मा मेरा दृष्टा है। और, और अंततः फिर आत्मा जो है दृष्टापद प्रतिष्ठा में अनुभवपूर्वक प्रतिष्ठित हो जाता है। यही देखने, समझने, दर्शन तथा जागृति का तात्पर्य है। इसी को फिर जीवन जागृति कह रहे हैं। इसीलिए क्रियापूर्णता तथा आचरण पूर्णता को अनुसंधान के बिंदु के रूप में रखा है, क्योंकि इसको इस रूप से व्याख्या करना इसके पहले बना नहीं। और पहले जो भाषा बनता था यही बनता था कि हम शरीर भी नहीं है, फिर हम मन भी नहीं है, फिर मैं विचार भी नहीं हूँ, फिर मेरा मैं स्मरण क्षेत्र भी नहीं हूँ, है ना, फिर मैं अहंकार भी नहीं हूँ। परंतु इनका जो यदि वो वस्तु ये है, भाषा के रूप में तो यही बनता है। अभी हम भाषा के रूप में ही बात करेंगे तो वो वस्तु क्या है और उसमें होता कैसा है और क्या होता है, this was not clear. अनुभव तो इसी जागृति के ही अर्थ में स्पष्ट हो गया। ये तीसरा शब्द था ज्ञान। ये सारा जो हो रहा है ये ज्ञान ही है। जैसे मुझे ज्ञान हो रहा है कि मेरा चेहरा सामने दिख रहा है, ये रूप मेरा रूप मुझे ही प्रतिबिंबित होके मुझे ही स्वीकार हो रहा है, ये ही, ये भी ज्ञान का रूप। तो रूप गुण स्वभाव धर्म के अविभाज्य रूप में चारों अवस्थाएँ समझ में आ जाना, इनका बोध हो जाना तथा सत्ता में संपर्क प्रकृति के रूप में सारी वस्तुएँ ज्ञात हो जाना, इनकी पूर्ण स्वीकृति हो जाना, इसी का मतलब, इसी का नाम ज्ञान होना है। तो ज्ञान का उद्घाटन जागृत जीवन द्वारा होता है और ज्ञान होने के साथ ये ज्ञान समाया रहता है कि मुझमें ये जो ज्ञान है ये व्यापक वस्तु ही है। तो व्यापक वस्तु ही फिर ज्ञान रूप में जीवन के द्वारा प्रकट है, जैसे जड़ में ऊर्जा के रूप में प्रकट है। So this is a coincidence है ना, दोनों का एक साथ ही रहना, दोनों को अलग करके नहीं देख सकते हैं। तो ये प्रश्न बनता ही नहीं कि जहाँ जीवन नहीं है वहाँ ज्ञान है क्या, फिर वहाँ व्यापक वस्तु है। जहाँ जीवन है मतलब जीवन को ही उसको अनुभव करना पड़ेगा, दूसरा उसका कोई भाषा बनता नहीं है ना। तो इनकी कोइंसिडेंटल अकरेंस जो है ये एक पकड़ने की बात है ज्ञान और इसका चैतन्य इकाई का, ठीक है। तो दर्शन, अनुभव, ज्ञान तथा जागृति में अंतर, अंतर क्यों हम सोचे ये वस्तु के रूप में क्या है, ये प्रश्न बनता है। इनमें भेद नहीं करना है, इनमें वस्तु के रूप में क्या है, फिर इनमें जो संबंध है ये भी स्पष्ट होता है और कहाँ तक कौन सी परिभाषा दी गई है वो भेद या अंतर के रूप में। नहीं तो पहले से ही हम यही ढूँढने जा रहे हैं कि इसमें भेद क्या है। आगे सतर्कता, सजगता, सहजता तो हो गया।
कैसे तो बात करते करते। तीसरा, सीमा को इकाई तो क्यों कहा है? क्या उसमें रूप, गुण, स्वभाव, धर्म सीमित है? नहीं, उसमें केवल रूप ही है है ना? क्योंकि चाहे कितनी भी बड़ी हो, उसका कार्य क्षेत्र रहता ही है, उसी को हम सीमा के रूप में पहचानते हैं, इसीलिए सीमा को ही इकाईत्व कहा है। इसका मतलब जो असीम वस्तु है वो ठीक है, ये एक चेक ये है, मैं दूसरे एक फ़ोन से कर रहा हूँ, और केबल नेटवर्क शायद फिर कोई दिक्कत दिया। ये आवाज़ जैसे ही सामने लाइव आती है तो मैं वापस शुरू कर दूँगा। बढ़िया। तो ये एक क्वेश्चन आया था कि क्या करें ना करें इसके बारे में, तो वो अनुभव दर्शन का टॉपिक वैसे नहीं बनता है, वो अभ्यास दर्शन और मानव व्यवहार दर्शन में पूरा हो जाता है। परंतु क्या करें ना करें के रूप में बहुत सिंपल रूप से यदि देखेंगे, एक तो जो लिखी हुई वस्तु है, भाषा के रूप में जो लिखा है पूरे दर्शन के वांग्मय में, उसका नियमित शास्त्र अध्ययन करना, तो समझने के अर्थ में उसको पढ़ना, समझाने के अर्थ में पढ़ना एक अलग चीज़ होता है, परंतु स्वयं समझ के स्वयं जीने के अर्थ में उसको पढ़ना एक ये बात बनता है शास्त्र अभ्यास और शास्त्र अध्ययन के रूप में। दूसरा क्रम उसमें ये बनता है कि इसके साथ साथ हम जीने में जैसे जीते हैं वैसे कुछ न कुछ होता ही रहता है, और पढ़ने के साथ जो भी हम भाषा के रूप में पढ़े हैं वो विचार में जब परिवर्तित होता है तो हमारे अंदर वो घूमना भी शुरू करता है। उसके द्वारा फिर हम अपने ही व्यवहार तथा आचरण को देखना प्रारंभ करते हैं या उसके प्रति हम सतर्क होना शुरू करते हैं कि मुझमें इस प्रकार की क्रियाएँ हो रही है, तो ये भी एक चीज़ करना बनता है। इसके साथ अखंड सामाजिकता को स्वीकारना, व्यवस्था को समझना, न्याय धर्म सत्य रूपी वस्तु को समझना और जीवन क्रिया में क्या होता है इसको समझना, इसके साथ फिर व्यवहार में संबंधों को पहचान कर, दायित्वों को पहचान कर निर्वाह कर पाना, प्रयोजन के अर्थ में संबंधों को पहचानना, ये व्यवहार के अभ्यास के रूप में आता है। और भौतिक वस्तुओं के उत्पादन या उसके सुरक्षा या सेवा के रूप में कुछ समय देना, ये व्यवहार अभ्यास, कर्म अभ्यास तथा शास्त्र अभ्यास के रूप में हम इसको देख सकते हैं। संक्षेप में तो यही कहना बनता है। बाकी कुछ जो पॉइंट्स हैं आए थे फ़ोन में, तो मैं उसको फ़ोन से ही देखकर एक बार पूरा कर लेता हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं है।
काफ़ी है, सात आठ है। तो पहला आया है, जड़ ही विकास पूर्वक चैतन्य हुआ जब अस्तित्व में जो था नहीं वह होता नहीं, कृपया उसको स्पष्ट करें। ठीक है, तो चैतन्य वस्तु यदि अस्तित्व में था नहीं तो होता नहीं, ये कैसे हुआ? इसको दो विधियों से हमको समझना चाहिए। एक तो जड़ ही चैतन्य जो हुआ ये प्रकटन है, अस्तित्व में प्रकटन भी है, है ना। तो जड़ जो है प्रकटन पूर्वक, विकास पूर्वक, परमाणु में विकास अस्तित्व का एक नियम है। तो अस्तित्व में परमाणु में विकास का जो नियम है उसी के तहत फिर चैतन्य का प्रकटन जो है अस्तित्व में हुआ है। एक तो ये। दूसरा, अस्तित्व नित्य वर्तमान है, तो सहअस्तित्व विकास क्रम विकास जागृति क्रम जागृति हर समय बना हुआ है। इसका मतलब हर समय, इस समय भी एक कहीं ना कहीं अस्तित्व में एक विकास क्रम में आने वाली एक धरती है, रहने वाली एक धरती है। हमारे जैसे भ्रमित भी धरतियां रहेंगी और जागृति क्रम में आगे भी धरतियां रहेंगी और जागृत तथा दिव्य मानवीयता मतलब की परंपरा वाली धरतियां भी हर समय अस्तित्व में नित्य वर्तमान के रूप में है। तो हमारा जो सोचना है वो नित्य वर्तमान और असीम के रूप तक जब हम उसको समझते हैं तो हम इस बात को समझ सकते हैं। जो था नहीं होता नहीं का मतलब ये भी है कि ये तात्विक रूप में है। तात्विक रूप में क्या कह रहे हैं, जड़ परमाणु को फिर तात्विक है ना, तत्व जो है जड़ परमाणु है। तो जड़ परमाणु पहले से था इसीलिए बना ही हुआ है, चैतन्य इकाई भी पहले से था इसीलिए बना ही हुआ है, या बनते ही जाता। दूसरा, अनुभूति केवल भ्रम में है, आ, किसको, आत्मा को या जीवन को? ये आत्मा को अनुभूत अनुभव होता है, अनुभव होता है आत्मा को, है ना। इसका बोध बुद्धि को होता है, उसका साक्षात्कार चित्त को होता है, उसका तुलन वृत्ति करता है तथा उन मूल्यों का आस्वादन मन करता है। इस रूप से अनुभव जो है पूरे जीवन में प्रवाहित या प्रभावशील बना रहता है, परंतु अनुभव जो होता है वो आत्मा को ही होता है। इसका ज्ञान बाकी के जीवन क्रियाओं को होता है, वो उसमें आप्लावित रहती हैं, इसीलिए संपूर्ण जीवन ही या कहना चाहिए चैतन्य इकाई रूपी जीवन ही है ना, अनुभव के प्रकाश में सत्य के स्वरूप में स्वयं हो जाता है। इसी को फिर तद्रूप अवस्था कहते हैं। यह मेरे आ, यह मैं अनुभूति एवं प्रकृति में अनुभव के अंतर को स्पष्ट करें। यह में अनुभव का मतलब व्यापक वस्तु में अनुभव हो रहा है, प्रकृति में अनुभव नहीं होता है। अनुभव तो होता है व्यापक वस्तु में ही, व्यापक वस्तु का ही यदि अनुभव हो गया या व्यापक वस्तु सहज अनुभव हो गया तो वो फिर आत्मा में होने वाली अनुभव है। उसके पहले जो भी होता है वो व्यापक में रहते हुए ही अनुभव होता है, केवल उसका हमको ज्ञान नहीं रहता। जैसे अभी हम एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, ये भी एक अनुभव है क्योंकि इसका स्मरण बना ही रहता है, इसके साथ एक अच्छा बुरा मूल्यांकन हमारा बना ही रहता है, ये भी व्यापक वस्तु में रहते हुए ही हो रहा है, परंतु इसका ज्ञान मात्र हमको अभी नहीं है, है ना। तो प्रकृति के सानिध्य का फिर अनुभव होता है, वो फिर रुचिमूलक विधि से होता है या मूल्यमूलक विधि से होता है। रुचिमूलक विधि का मतलब है जड़ प्रकृति का होता है, मतलब किसी के शरीर का भी रुचिमूलक आस्वादन होता है। जैसे अभी हम किसी के आकृति को देखकर बोलते हैं अच्छा लगता है, बुरा लगता है, दिखने के रूप में, या काला गोरा, कसेला, क्या बोलते हैं, भूरा, <laughs> कसैला एक टेस्ट है। तो क्या मे-, मेरी हिंदी जो है दस वर्ष पुरानी है तो बीच बीच में मिक्सअप हो जाता है भाषा पर। तो, तो ये हो गया है ना। तीसरा, चार विषय एवं पांच इंद्रियों का आस्वादन भी अनुभव है जो निरंतर नहीं है, फिर भी इसकी निरंतरता मानव क्यों चाहता है? क्या इसकी निरंतरता को बनाए रखने हेतु संग्रह, द्वेष, अविद्या, अभिमान, भय, चक्रव्यूह में फंस जाता है यह प्रकृति की सर्वोच्च कृति मानव? ठीक है, क्वेश्चन क्या है इसमें क्लियर नहीं है, बट फिर भी जो आशय है उसको यदि मैं रखूं तो चार विषय एवं पांचों इंद्रियों का आस्वादन नहीं, पांचों इंद्रियों के माध्यम से विषयों का आस्वादन हम करते हैं। आस्वादन करने वाली इकाई जीवन है, है ना। तो आस्वादन क्रिया के बारे में बात करेंगे तो चैतन्य इकाई में जीवन चल रहा है ना, चैतन्य इकाई में जो जीवन है, है ना, वो उसको करता है। तो आ, उसके लिए इंद्रिय सन्निकर्ष किसी भौतिक वस्तु को आना पड़ता है, तभी ये आस्वादन होता है। तो फिर भी इसकी निरंतरता मानव क्यों चाहता है? क्योंकि मानव सुखधर्मी है, है ना। तो जब तक सुख, शांति, संतोष, आनंद नहीं होता है तो इससे जो अच्छा लगना है, तो अच्छे लगने के ही चार स्थितियां हैं या चार प्रकार हैं। चार प्रकार से अच्छा लगना, या टेक्निकल भाषा यदि यूज करेंगे तो तृप्त होना। चार प्रकार की तृप्तियां हैं, सुख, शांति, संतोष और, और आनंद। सुख के पहले या की पूर्व स्थिति में जो तृप्ति है वो इंद्रिय आस्वादन या इंद्रिय अनुभव के रूप में हमको समझ में आता है या हम उसको अनुभव करते हैं। इससे अच्छे लगने या तृप्त होने की एक सेंस जीवन में आती है, किससे? इंद्रिय आस्वादन से। और ज्ञान होने का मतलब ही है ये ज्ञान होना कि ये तृप्ति स्वयं में से के लिए जागृति पूर्वक हुआ जा सकता है, मान्यता, देव मान्यता, दिव्य मान्यता पूर्वक हुआ जा सकता है। विद्या अत्यंत सरल है, जीवंत है, प्रामाणिक है, सहस्तित्व में अनुभव सहज है। तो जीवन में प्राथमिकता के क्रम में इस ज्ञान से जो पूर्व की मान्यता, अवधारणा, जीवन शैली, आदत, अभ्यास को बदलने में समय लगता या विद्या को समझने में समय लगता है, या दोनों साथ इनकॉर्पोरेट होकर तुलन विश्लेषण पूर्वक जागृति क्रम जागृति है। तो विद्या तो अत्यंत सरल है, जीवंत है, प्रामाणिक है, ये वाली बातें तो ठीक है, है ना। परंतु ये भाषा सर्वप्रथम भाषा तथा कामना के रूप में हमको ठीक लगता है। तो एक प्रकार से हमारी जो स्थिति, मतलब प्रौढ़ों की स्थिति हमारी, यदि मैं कहूँ, कोई भी प्रौढ़ व्यक्ति जो इस दर्शन के सूचना के संपर्क में आते हैं ना, और इसके मूल तत्वों को और इसको अध्ययन करके मान्यता पूर्वक जीने की आवश्यकता को स्वीकारते हैं, ये स्वीकृति भी चित्त में ही रहती है, है ना। और उसी चित्त में अन्य वस्तुओं की भी स्वीकृति बनी ही रहती है, है ना। और वृत्ति में भी इसके विपरीत जो है प्रवृत्तियाँ बनी ही रहती है और आस्वादन में भी अपेक्षाएँ अनेकों इसके विपरीत भी बनी ही रहती है। तो एक प्रकार से ऐसा व्यक्ति जो है, मैं क्या होता है, इसका नाम यदि हम इलेक्शन वाले भाषा यूज़ करेंगे तो इट्स अ फ्रैक्चर्ड मैंडेट है ना, फ्रैक्चर्ड है जीवन। उसमें अच्छे की भी कामना है और उसके विपरीत जो चीज़ें हैं उसके प्रति भी एक दृढ़ आसक्ति, एक दृढ़ मान्यता बनी ही रहती है। ये आयु होते होते और शरीर यात्रा आगे हम बढ़ते बढ़ते इसकी और गहराई बढ़ती जाती है इसकी विपरीत मान्यताओं का। इसीलिए बचपन से ही यदि इसको शिक्षा विधि से हम यदि इसको प्रस्थापित कर सक, कर पाते हैं और उसके साथ उसके लिए वातावरण और शिक्षा और संस्कृति सभ्यता इसके अनुकूल यदि बन पाता है तो इसमें जो है समय लगने वाली जो बात है ये कम की जा सकती है है ना। परंतु इन वस्तुओं के रहते हुए आ, हम आ, मतलब साक्षात्कार या चेतना विकास में पूरा हो जाएँगे ऐसा मुझे तो लगता नहीं, क्योंकि जागृति के विपरीत वस्तुओं को जीवन में रहते हुए जीवन जागृत कैसे हो सकता है। उसके विपरीत वस्तुएँ रखें मतलब थोड़ा सा जागृति भी चाहिए, थोड़ा सा अजागृति भी चाहिए, थोड़ा सा अनासक्ति भी चाहिए, थोड़ा सा आसक्ति भी चाहिए, या कभी-कभी आसक्ति भी अच्छा लगता है, कभी-कभी अनासक्ति भी अच्छा लगता है, या कामना होती है अनासक्ति की स्थिति में है। तो इसमें भी मुझे लगता है there is nothing to complain about, क्योंकि जो चाहिए उसको हम करते ही हैं, उसकी कोई भी आंशिक तृप्ति, सुख है ना, या शांति कुछ ना कुछ मिलता ही होगा, तो एक अच्छी ही बात है वो। नंबर फाइव, चैतन्य पक्ष में परिमार्जन क्रिया एक महत्वपूर्ण आयाम है जो जागृति क्रम से जागृति एवं उसकी निरंतरता के लिए गेटवे है। किसको परिमार्जन, किसका परिमार्जन करे, कैसे? तो सर्वप्रथम गुणात्मक परिवर्तन होना है, है ना। किसको करना है? जीवन को ही होना है। उसमें क्या परिवर्तित होना है? मन, वृत्ति, चित्त। बहुत यदि प्रिसाइसली देखेंगे तो चित्त में जो चित्रण है इसका परिवर्तन होना, क्योंकि उसमें यदि स्वीकृति होती है, इसमें यदि इनपुट आता है तो वृत्ति उसके अनुसार काम करता है या काम करने की संभावना बनती है। तो कुल मिलाकर यदि हम देखेंगे तो time equal to T equal to zero में मेरी एक स्थिति है, मैं अस्तित्व के प्रति विपरीत कुछ चीज़ों को मान लिया हूँ और मैंने और कुछ इसके विपरीत कुछ जी लिया है मान लीजिए, और मेरी और कुछ घोर मान्यताएं हैं, कुछ आसक्तियां हैं, कुछ आवश्यकताएं हैं जो अनेकों हो सकती हैं। और ये अस्तित्व दर्शन, जीवन ज्ञान, मानवतापूर्ण संबंधित आचरण ज्ञान या यथार्थता, वास्तविकता, सत्यता के ज्ञान संबंधित जब हम श्रवण कर लेते हैं तो ये सारा इनपुट चित्रण में आता है। ये पहले श्रवण होना पड़ेगा, मतलब ये चित्रित होना पड़ेगा, केवल भाषा तक सीमित रहने से काम नहीं चलता है। तो ये चित्रित होने से क्या हुआ, चित्त में पहले जो भी चित्र था जिसको चित्त सही मानता था उससे बड़ी एक चित्र जो है चित्रण क्षेत्र में आ गई, है ना। इसका यदि मूल्यांकन बुद्धि कर पाता है तो ठीक, नहीं तो इसका जो प्रभाव है वृत्ति पर पड़ना भावी है, क्योंकि उससे संबंधित शब्द है, न्याय धर्म सत्य संबंधित दृष्टि से संबंधित शब्द है, तो उसका फिर तुलन होना है ना, तो ये बेसिकली गेटवे है मेरे अनुसार। आ, मतलब स्टार्टिंग जो होना है वो चित्त में आ, श्रवण होना है ना, और उसका फिर वृत्ति द्वारा मूल्यांकन होना, टेक्निकलिटी के रूप में तो यही बनता है इसमें। एक प्रसिद्ध वाक्य है, अंतर्यामी का बोध मात्र से ही संसार को एक परिवार के रूप में आत्मीयतापूर्वक स्वीकारता है। आत्मीयता को थोड़ा फैलाए एवं सहज स्वीकृति की स्थिति कब आएगी, जबकि अभी खुद में द्वंद्व चल रहा है, क्या जिज्ञासा को और तेज करे, प्रकाश डाले। ठीक है, ये सब आ, एक विद्यार्थी होने के नाते स्वयं मैं आपके साथ केवल शेयरिंग ही कर सकता हूँ, परंतु अंतर्यामी का बोध मात्र से संसार को एक परिवार के रूप में स्वीकारना जो है, ये सत्य बोध की स्थिति की बात है। सत्य बोध जो है बुद्धि के प्रत्यावर्तन के साथ ही संभव होता है, उसके पहले नहीं होता। उसके पहले व्यापक वस्तु के पारदर्शिता होना अवधारणा में आ जाता है, परंतु व्यापक वस्तु में डूबे रहने का बोध होने से ही, अंतर्यामी का बोध मात्र से ही फिर एक ही पूरे संसार को एक परिवार के रूप में आत्मीयतापूर्वक स्वीकारना बनता है। इसी को फिर प्रेम कह रहे हैं, है ना। उसके पहले ये होता नहीं। आत्मीयता को थोड़ा फैलाए, यही आत्मीयता है, प्रेम ही आत्मीयता है। अनन्यता के रूप में जब हम दूसरा व्यक्ति हमसे भिन्न नहीं है, या व्यवहारिक भाषा जो बाबा जी ने दिया है इसके लिए अपना पराया के दूरी दीवार से मुक्ति पाना, ये घटना है। ये दया कृपा करुणा आगे जाके फिर ये दया कृपा करुणा के रूप में निसृत होता है। तो इसके लिए हम क्या करें, वो जो अभी बताया है ना, शास्त्र अध्ययन, और कहीं ना कहीं हमारा शास्त्र अध्ययन कम हो जाता है, या शास्त्र अध्ययन को जिस आशय से करना है या उसका जो रिजल्ट है वो नहीं आ पाता है, या तो श्रवण में ही कमी रह जाती है, या श्रवण को विश्लेषित करने में कमी रह जाती है, या विश्लेषित जो श्रवण प्राप्त है हमको उसको जीने के प्रति जो निष्ठा चाहिए, वृत्ति में न्याय धर्म सत्य का जो तुलन चाहिए, स्वयं का जो मूल्यांकन चाहिए, उसको हम ढीला रखे रहते हैं, इसीलिए ये चीज़ बन नहीं पाती है। ये सब बाबा जी का कहा हुआ भाषा है, मैं अपना कुछ, मेरी तो कनेक्टिंग लाइन बनी रही है, परंतु उनका कहा हुआ को दोहरा रहा हूँ, इतना मैं स्पष्ट कर दूँ। और इन चीज़ों के प्रति प्राथमिकता की बात है, तो कुल मिलाकर जितने भी बार हम लोगों ने उनसे पूछा, मैं भी उनसे पूछा इन मुद्दों को, उन्होंने कहा कुल मुद्दा प्राथमिकता का ही है, और प्राथमिकता भी चिल्लाने चीखना से नहीं होता है, इसको भी आ, मतलब लोग करके भी देख लिए, <laughs> मैं भी सोच के देख लिया। तो प्राथमिकता एक स्वभाव गति में रहते हुए है ना, करने की बात है। प्राथमिकता हफ्ते में एक आवेशित स्थिति है कि परसों तक यदि ज्ञान नहीं होगा तो शरीर छोड़ दूंगा, उससे कुछ नहीं होगा, <laughs> ना शरीर छूटेगा ना ज्ञान होगा, तो क्योंकि शरीर छोड़ना इतना आसान भी नहीं, ठीक है। आत्मा हाँ, ये हो गया। नंबर सेवन, आत्मा चैतन्य इकाई के गठन के मध्य पाई जाती है, अतः यह मध्यस्थ क्रिया है। क्या यह जीवन की आत्मा के रूप में मध्यस्थ क्रिया इस ब्रह्म में शून्य में व्यापक में मध्य सत्ता के रूप में है? क्वेश्चन क्लियर नहीं है, परंतु आत्मा मध्यस्थ क्रिया है और मध्यस्थ क्रिया मध्यस्थ सत्ता नहीं है। वो मध्यस्थ सत्ता के रूप में नहीं है, वो है मध्यस्थ क्रिया के ही रूप में। उसको मध्यस्थ सत्ता में होने का, रहने का, भीगे रहने का ज्ञान होता है, है ना। तो भाषा के रूप में मैक्सिमम हमसे इतना ही कहना बनेगा कि जितनी अखंडता, पूर्णता या महिमा मध्य सत्ता में है, जो फ्लॉलेस नेचर है मध्य सत्ता की, व्यापक वस्तु में कोई भी खोट, कोई भी कमी, कोई भी तरंग, दबाव, प्रभाव कुछ भी नहीं है। आत्मा उसके जैसे क्वालिटीज से इम्ब्यूड हो जाती है, उसके जैसे क्वालिटीज से भर जाती है या जागृति पूर्वक स्थिति को प्राप्त करता है। जीवन का मध्यस्थ को मध्यस्थ कहा है, उस पर सम विषम आवेश का कोई आक्रमण कुछ भी होता नहीं, और उस मध्यस्थ ज्ञान का फिर प्रभाव जो पूरे जीवन में होता है वही सहजता को और निरंतरता को प्रदान करता है। मध्यस्थ सत्ता एवं मध्यस्थ क्रिया का अंतिम फाइनल ट्यूनिंग क्या है, ये जो मैंने आपको कहा, मध्यस्थ क्रिया का मध्यस्थ सत्ता में अनुभूत होना। क्या यही वह बिंदु है जिसे बाबा ने आत्मा को प्रकृति का चरमोत्कर्ष कहा एवं परंपरा में इसे ईश्वर का अंश कहा? भैया बाबा जी ने आत्मा को प्रकृति का चरमोत्कर्ष कहा, यहाँ तो ठीक है। परंपरा, अब किसका परंपरा, आपका परंपरा, मेरा परंपरा, हमारे दादाजी का परंपरा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। परंपरा is not a single thing, है ना। पचास सौ दो दो हजार इंटरप्रिटेशन हैं परंपरा के, उसके पचास सौ टुकड़े तो हम खुद देखते ही हैं। परंपरा बोल के कोई भी एक पुस्तक मिलती नहीं। मैं इसे ईश्वर का अंश कहा, वो कौन लिखा, क्या सोच के लिखा, उस व्यक्ति के लिए ईश्वर नामक वस्तु क्या है, अंश का मतलब क्या है, ये सब में जाना बहुत कठिन है, है ना। भाषा के रूप में मैं आपको पहले ही बोल दिया, मुझे हिंदी आती नहीं, आज भी नहीं आती है, मैं हिंदी रट के बोल रहा हूँ। हाँ, ईश्वर का अंश यदि देखेंगे तो then it doesn't make sense. हाँ, मध्य दर्शन के अनुसार तो आत्मा ईश्वर का अंश नहीं है। यदि व्यापक वस्तु को ईश्वर कहा गया है और आत्मा को फिर अंश कह रहे हैं, अंश मध्य दर्शन के अनुसार ये वाक्य गलत साबित होगा। तुलनात्मक अध्ययन विधि से मध्य दर्शन के अनुसार आत्मा जो है चैतन्य क्रिया में ये मध्यांश है, तो चैतन्य क्रिया का अंश है, ये ईश्वर का अंश नहीं है। So that line itself is contradicted. जो व्यापक में विलय होने की बात, विलय का भी मतलब नहीं समझ में आता है, तो हम व्याख्या कुछ भी दे दें समझ में तो आता नहीं। ज्ञान ही भ्रम मतलब मुझे समझ में नहीं आता, ये मैं कह दूँ।
ज्ञान ही भ्रम एवं भ्रम ही ज्ञान है, मतलब प्रकृति की इकाइयों का व्यापक में संपृक्तता अवश्य नियम नियंत्रण संतुलन जड़ में एवं न्याय धर्म सत्य के रूप में व्यापक का ही जागृत जीवन की अभिव्यक्ति प्रकाशन, क्या ये सही है? इस लाइन में इतना ही मुझे लगता है हमको अंतर शायद यदि करें तो जब ज्ञान ही भ्रम है और भ्रम ही ज्ञान है, ये अनुभव की स्थिति में जीवन का कार्यक्रम है, अमानवीयता व्यतिक्रम। तो प्रिया प्रिय ठीक है, हमारे पास लगभग दस मिनट है, सभी को नमस्ते। इसको आप लोग शायद बाद में रिकॉर्डेड रूप में आपको देखना पड़ेगा। ये बार बार इसके लिए क्षमा पड़ती है, मेरे हाथ में नहीं है, यहाँ इंटरनेट सिग्नल बार बार कट हो जा रहा है। तो ये आखिरी के दस मिनट जो प्रश्नोत्तरी था अनुभव दर्शन में, ताकि ये सिलसिला पूरा हो जाए। काफी इसमें व्यवधान हुआ है इंटरनेट के कारण। तो एक आठवां नंबर का एक प्रश्न था, ज्ञान ही भ्रम एवं भ्रम ही ज्ञान, मतलब प्रकृति की इकाइयों के व्यापक में संपृक्तता अवश्य नियम नियंत्रण संतुलन जड़ में एवं न्याय धर्म सत्य के रूप में व्यापक का ही जागृत जीवन की अभिव्यक्तियां व प्रकाशन है, क्या यह सही है? तो इस ये यहाँ तक सही है कि ज्ञान ही भ्रम एवं भ्रम ही ज्ञान, ये अनुभव में ही जाके आत्मा को इसका ज्ञान होता है, इसका बोध फिर बुद्धि को होता है। तो न्याय धर्म सत्य के रूप में फिर ये जीने में मानव में आता है, है ना। जहां तक नियम नियंत्रण संतुलन की बात है, इसी जीवन में जिसको अनुभव हुआ रहता है में ये ज्ञान समाहित रहता है कि शेष प्रकृति मतलब पदार्थ प्राण तथा जीव अवस्था नियम नियंत्रण पूर्व, संतुलन पूर्वक में है, है ना। परंतु प्रकृति को स्वतंत्र रूप में यदि हम देखेंगे, मतलब प्रकृति में जो हो रहा है, तो प्रकृति फिर ऊर्जा में है और सहअस्तित्व नित्य प्रभावी होने के कारण, मध्यस्थ सत्ता में होने के कारण जो है प्रकृति नियम नियंत्रण संतुलन है जो उनमें पहचानने निर्वाह करने के रूप में पाया जाता है। ठीक है, तो ये हमको ध्यान रखना पड़ेगा कि जब हम ज्ञान की बात कर रहे हैं तो जीवन जो अनुभव कर रहा है उसको जब अनुभव कर रहा है तब उसको ज्ञान नाम है। जब प्रकृति की बात करते हैं और जीवन उसका दृष्टांत नहीं है प्रकृति में निहित ज्ञान का, तब उसको लिए ऊर्जा नाम देना बनता है। तो सार इन्होंने ये एक्चुअली क्वेश्चन नहीं है, तो उसको मैं पढ़ देता हूं क्योंकि किसी ने भेजा है इसको। व्यापक करता नहीं है पर सभी क्रियाओं का मूल आधार, व्यापक नहीं है पर सर्व ज्ञान का आधार है, व्यापक अनुभोक्ता नहीं पर सभी अनुभव का आधार है, व्यापक दृष्टा नहीं पर सभी दृश्य का आधार है, व्यापक ध्याता नहीं पर सभी को ध्येय इष्ट लक्ष्य है, और व्यापक क्रिया नहीं पर सभी क्रियाओं का आधार है। कृपया इस पर कुछ कहें। इस पर जो भी कहना है श्रद्धेय Nagrajji ने कह दिया है और मेरे अनुसार आप जो लिखे मुझे ठीक ही लग रहा है, इससे अधिक कहने के लिए कुछ बनता नहीं। ये सारे प्रश्न बाबू सिंह नायक जी से आए हैं, है ना। वो कहाँ रहते हैं? रंभापुर मध्य प्रदेश में निवासरत हैं वो। तो आगे यदि बुद्धि में पहले से कोई समझ नहीं है और आत्मा में पहले से कोई ज्ञान नहीं है तो मानव को जो गलती करने पर अपराध बोध कैसे होता है? ठीक है। तो कुल मिलाकर आत्मा जो है मध्यस्थ क्रिया के रूप में बना ही रहता है और आत्मा का जो मध्यस्थ वातावरण है, वो बुद्धि पर दबाव तथा प्रभाव दोनों ही बना रहता है है ना? तो बुद्धि जितना भी आत्मविमुख हो, एक हद से ज़्यादा आत्मविमुख हो नहीं सकता। इस बुद्धि का सम मध्यस्थ प्रभाव चित्त पर बना ही रहता है, वो सूक्ष्म इच्छा, न्याय धर्म सत्य के सूक्ष्म इच्छा के रूप में बना ही रहता है है ना? तो ये आत्मा का नियंत्रण इस रूप से बुद्धि में बोध होने के पूर्व ही और आत्मा में अनुभव होने के पूर्व ही इस रूप से बना रहता है। उसके मध्यस्थ होने का दबाव तथा प्रभाव दोनों ही जीवन क्रियाओं में बना ही रहता है। इसको इस रूप से हम समझ सकते हैं। सत्ता मध्यस्थ है, आत्मा मध्य क्रिया है, इससे क्या आशय है? ठीक है। आत्मा मध्यस्थ क्रिया है का मतलब है कि आत्मा सत्ता के अनुरूप ही कार्य कर सकता है। इसका मतलब है जो सही आचरण है, अब फिर हम है ना तो आत्मा मध्यस्थ क्रिया का मतलब ही है जीवन में जो भी इस यथार्थता, वास्तविकता, सत्यता के विपरीत जितने भी आचरण है है ना, ये मध्यस्थ के विपरीत आचरण इसको माना जाएगा। भले ही वो सम के रूप में ही हो मतलब विपरीत ये भी हो सकता है कि हम किसी को मदद करते हैं, मान लीजिए या धीरता, वीरता या उदारता के साथ जीने का अभ्यास करते हैं, परंतु वो समावेश कब कहलाएगा? जब उदारता स्वयं में आवेश के रूप में हो जाए या ज़्यादा हो जाए, है ना, या उसके हो जाए या किसी प्रकार की एक आसक्ति हो जाए, जैसे लोकेशना के प्रति आसक्ति हो जाना, पुत्रेषणा वित्तेषणा के प्रति आसक्ति हो जाना, स्वयं के ज्ञान के प्रति ही हम आसक्त हो जाते हैं, हमारे, हम जो जानते हैं उसी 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 के मोह में चले जाते हैं कि मैं इतना जानता हूँ। ये सारी जो चीज़ें हैं ये मध्यस्थ के विपरीत है। मध्यस्थ के विपरीत होने का मतलब सत्य के विपरीत होना। सत्य क्या वस्तु है, फिर वो व्यापक वस्तु है, है ना। तो इसीलिए फिर व्यापक वस्तु को मध्यस्थ कहा है, क्योंकि उसमें कोई भी उसके विपरीत कोई भी और वस्तु है नहीं। तो रेफरेंस वस्तु व्यापक वस्तु है, उसमें कोई भी परिवर्तन हो नहीं रहा है, है ना। उसके रेफरेंस में फिर बाकी सारे वस्तुओं में वो सत्यता के अनुरूप है या नहीं, चाहे वो जड़ हो या चैतन्य हो, चैतन्य जागृति क्रम में फिर जागृति जागृति पूर्णता को फिर वो अभिव्यक्त कर पा रहा है कि नहीं, ये सारे का जो रेफरेंस है वो व्यापक वस्तु के रूप में है। ये साम्य रूप में हर जगह उपलब्ध है, इसमें कोई भी कम ज़्यादा नहीं है, है ना। और सभी को इसमें रहते हुए इसका समान अनुभव होता है, इसीलिए इसको मध्यस्थ सत्ता कहा है है ना? और उस मध्यस्थ सत्ता को जानने वाली जो इकाई है, इसीलिए उसको मध्यस्थ क्रिया दिया है। तो व्यापक वस्तु की जो मध्यस्थता है, उसकी जो स्वभाव है है ना, उसका जो बने रहना है, तटस्थ बने रहना है, अब है ना, इसी के रिफ्लेक्शन के रूप में आत्मा में अनुभव तथा आत्मा के प्रामाणिकता के रूप में बुद्धि, चित्त, वृत्ति तथा मन के द्वारा मानव में या जीवन में पूरी ये जो सत्यता है, ये सच्चाई है, ये रिफ्लेक्ट होती है है ना, या प्रतिबिंबित होती है, जो दर्शन में भाषा यूज़ किया है, इसके लिए प्रतिबिंब न्याय यूज़ किया है है ना तो प्रतिबिंब न्याय विधि से पूरा जीवन इसमें भीगा रहता है, इसीलिए फिर इसको आत्मा को मध्यस्थ क्रिया कहा तथा व्यापक वस्तु को मध्यस्थ सत्ता। ठीक है, और तीन ही पॉइंट है और पुराने वाले में दो तीन थे तो ये पूरा हो जाएगा दस मिनट में। जड़ प्रकृति के गठनशील परमाणुओं में मध्यस्थ क्रिया का क्या स्वरूप है? तो जड़ प्रकृति के गठनशील परमाणुओं में मध्यस्थ क्रिया जो है ये आप लोग पढ़े ही हैं तो सम विषम आवेशों को सामान्य बनाना, इसका ये मतलब नहीं है कि जड़ में सम विषम आवेश होता ही नहीं, वो स्वाभाविक रूप से होता ही है। समगति, विषम गति तथा मध्यस्थ गति तीनों ही गति पाई जाती है। सम विषम आवेश के कारण ही रचनाक्रम तथा प्रकटन होता है, उसी से प्रस्थापन विस्थापन की संभावना भी बनी रहती है। इसको थोड़ी देर के बाद या अंततः सामान्य बनाए के रखना स्वभाव गति के रूप में, मध्यस्थ गति के रूप में ये मध्यस्थ क्रिया का काम है। तो जीवन में भी वैसे ही काम करता है और प्रकृति में भी फिर वैसे ही काम करता है। उसको परमाणु के रूप में बनाए रखना और साथ में उसके मध्यस्थ गति को देर सवेर स्थापित करना, भाषा के रूप में तो यही बनेगा। बाकी तो जीवन विद्या परिचय में सरदेव बाबा जी ने कहा 97 की वीडियो में कि यदि कोई अंश दूर भागता है तो उसको समझा बुझा के पास बुलाता है और यानी यदि ज़्यादा पास आता है तो उसको <clears throat> दूर भेजता है, ऐसा कहा है उन्होंने, है ना। तो चैतन्य शक्तियों या जीवन क्या मेधस के द्वारा ही अपने को व्यक्त कर सकती हैं और जड़ का नियंत्रण कर सकती हैं या और कोई भी तरीका है? ठीक है तो सशरीर यदि देखेंगे तो बात तो सही है, एक स्वस्थ मानव में तो शरीर के द्वारा ही आ, जो है चैतन्य शक्तियाँ ये जीवन जो है मेधस के द्वारा ही वस्तुओं को नियंत्रित कर सकती हैं। अब मैं खुद तो करके नहीं देखा हूँ, है ना, और किया हूँ तो मुझे याद भी नहीं है कि आ, काफ़ी सुनने में आता है कि अशारीरिक जीवन इसको करने में सक्षम है, है ना। वो कैसे करते हैं उस विद्या में मेरी कोई रुचि बनी नहीं, परंतु घटना के रूप में तो सुनने में आता है। तो इसका मतलब है कि इसकी संभावना है, एग्जैक्टली कैसे होता है, क्यों होता है, इसको हमको वो करना पड़ेगा। तो ये वाले पॉइंट्स हो गए, ये वाले भी हो गए। अब आज के सत्र में कुछ आए थे तो शायद ये चेंज करने से अभी चेंज हो जाएगा, क्योंकि मैं यूट्यूब में लाइव उसमें हूँ, वो सॉफ्टवेयर के थ्रू मैंने बंद कर दिया, शायद वो ज़्यादा बैंडविड्थ माँगता है, पर मैं अब लाइव वाले में मुझे यहाँ जाना पड़ेगा, एक मिनट।
लाइव कैमरा बना हुआ है कि नहीं? कैमरा शायद बना हुआ है। ओके, वन मोमेंट। और दो तीन ही बिंदु हैं, थोड़ा सा विलंब के लिए क्षमा। भूखा परमाणु और अजीर्ण परमाणु कैसे कहेंगे? जीवन विद्या एक परिचय पढ़ने से स्पष्ट नहीं हो पाया, कृपया थोड़ा विस्तार करें। I check it from the periodic table. ये थोड़ा भैया एक मिनट, ये क्या कैमरा, हाँ, ये थोड़ा लंबा चौड़ा प्रश्न है। अनुभव, ये भौतिकवाद का जो सत्र आएगा तब उसमें मुझे लगता है उचित रहेगा भूखा परमाणु और अजीर्ण परमाणु, और खासकर उसको पीरियोडिक टेबल से यदि हम रखकर देखना चाहते हैं then it is better we take it up during भौतिकवाद। जो भी व्यक्ति रहेंगे उस समय उसको ले सकते हैं। Okay. Um, फिर ये आया है कि ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा, these atoms are definitely not the acceptors and donors because 60-60 mathematics indicated by biology is violated with these definitions. Again, इसको हम उसमें ले लेंगे, we'll take it up in भौतिकवाद। आगे क्वेश्चन है श्यामवीर सिंह जी का, सजगता से सतर्कता अनुभव मूलक विधि से अनुभव बोध चिंतन पूर्वक चित्रण कर रहे हैं, लेकिन दर्शन में ये अभी आया कि दोनों विधि मूलक या दानी से बोध ही पहले होता है। हाँ, पहले सतर्कता का बोध होगा या बोध पूर्वक सतर्कता रहेगा, है ना, उसके बाद सजगता का परिचय होगा, उसके बाद सजगता पूर्णता का अनुभव होगा, फिर सतर्कता का प्रमाण होगा, फिर सजगता का प्रमाण होगा। कोई भी वस्तु बोध होकर ही अनुभव होना है। पारगामियता ही एक ऐसा बिंदु है जो सीधे अनुभव में ही आता है या केवल अनुभव में आता है। पारगामियता के अलावा जितना भी वस्तु है या ज्ञान है ये सारा बोध भी होता है। मधुमक्खी भैया, बाबा जी दिव्य मानव है कि तो क्या उन्होंने अपना अनुभव ट्रांसफर किया? तो अनुभव ट्रांसफर करना वैसे बनता नहीं, स्वयं के अनुभव का प्रमाण इस रूप से बनता है कि सामने वाले को बोध कराते हैं, वो अवधारणा के जगह को भरते हैं, वो भी यदि वो व्यक्ति चाहे तो, है ना। उनमें चाहने का मतलब है कि इच्छा, विचार, आशा तथा संकल्प या है ना बुद्धिपूर्वक चाहना। तो उसके पहले फिर हम चाहते हुए किसी को कैसे करा सकते हैं? ये वैसे ही है कि कोई बच्चा गणित सीखना चाहता है तो हमको गणित उसको वो गणित सीखना ही चाहता तो हम क्या करेंगे? आप पिटाई कर देंगे उसकी तो उसको गणित तो समझ में नहीं आता, आप पिटाई करके बोल ही सकते हैं, गणित तो घुसता नहीं उसमें। तो वो जब चाहता है, उसमें जब आवश्यकता बनती है गणित समझने की तथा गणित के योग्य उसमें जो भी चित्रण कार्य, गणना कार्य होना आवश्यक है, वो भी होना आवश्यक है। तो इच्छा के साथ वो क्षमता भी उसमें या पात्रता भी विकसित होना आवश्यक है। तो पात्रता तथा चाहत, इन दोनों के योग फल में फिर हम एक अनुभव संपन्न व्यक्ति, एक शिष्य को या चाह, चाहने हुए एक मतलब अध्ययता को अवधारणा तक ले जा सकते हैं। अनुभव स्वयं के संकल्प से ही होगा, कोई दूसरे को, एक व्यक्ति दूसरे को अनुभव नहीं करा सकता, ये हमने सुना है तो उसको मैं आपको आ, मतलब कंफर्म कर सकता हूँ। ये सुनी हुई बात है Nagrajji से। भैया भ्रमित में भी न्याय धर्म सत्य भाषा में स्वीकारना बनता रहता है, क्या ये आत्मा बुद्धि या चिंतन का ही प्रभाव है जो जड़ में नहीं है? न्याय धर्म सत्य भाषा सुनना तो आत्मा बुद्धि मुझे नहीं लगता उसमें कोई रोल है। आत्मा का तो प्रेरणा हर समय बुद्धि को है ही कि बुद्धि आत्मा के अनुरूप हो जाए, और बुद्धि का हर समय चित्त को प्रेरणा बना ही हुआ है कि चित्त उसके अनुरूप हो जाए, है ना। क्योंकि बुद्धि में बोध नहीं है इसीलिए बुद्धि चित्त का नियंत्रण नहीं कर पाता है। नहीं तो ये क्वेश्चन बनता है कि बुद्धि से यदि सममध्यस्थ वातावरण बना ही हुआ है चित्त में, तो चित्त बुद्धि के अनुसार तुरंत क्यों नहीं बनता है? इतना लंबा चौड़ा अध्ययन और जागृति का कार्यक्रम की जरूरत क्या है? इसका उत्तर है कि बुद्धि में वो वस्तु नहीं रहता जिससे वो चित्त को नियंत्रित कर पाए, है ना। उसके ओर एक प्रेरणा, एक प्रभाव क्षेत्र बना ही रहता है, इसीलिए चित्त का बुद्धि की ओर जाने की संभावना और आवश्यकता भी निर्मित होती है। नहीं तो फिर हमेशा हमेशा के लिए चित्त बुद्धि से विमुख ही रहता और बुद्धि आत्मा से विमुख ही रहता। तो लॉजिकली भी यदि देखेंगे, तात्विक रूप से जो होता है वो होता है, लॉजिकली भी देखेंगे it is necessary for some प्रभाव, है ना, some effect of the atma to be on the buddhi and some effect of the buddhi to be on the chit, for the chit to someday you know become like the buddhi and for the buddhi to someday become like the atma. नहीं तो वो संभावना ही उदय नहीं होगी, है ना। लॉजिकली यदि देखेंगे, लॉजिकल कंस्ट्रक्ट के रूप में भी देखेंगे तो यही बनेगा। तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं। तो ये भाषा के रूप में यदि देखेंगे न्याय धर्म सत्य, ये तो केवल इच्छा शक्ति का ही प्रकटन है, है ना। तो शास्त्र अभ्यास जो है इच्छा शक्ति के साथ, चाहने के साथ चित्त तक ही हो जाता है, इसमें बुद्धि आत्मा की कोई रोल नहीं है। न्याय धर्म सत्य का भाषा एक छोटे बच्चे को भी हम रटा सकते हैं, है ना। एक फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चे, सातवें के बच्चे को, पांच आठ साल के बच्चे को न्याय धर्म सत्य बेटा हजार बार बोलो वो बोल देगा, है ना। उसके परिभाषा को हम दस ग्यारह साल के बच्चे को रटा देंगे, उसमें उसका अर्थ उसको नहीं समझ में आएगा। उसका अर्थ समझ में आना फिर श्रवण की क्रिया है, है ना। और श्रवण होने के लिए उसकी इच्छा आवश्यक है। आगे भैया क्या आप ऐसा कह रहे हैं सतर्कता इक्वल टू अर्ध जागृत भ्रांता भ्रांत मानव इक्वल टू अवधारणा बोध के आधार पर चित्त या वृत्ति तंत्रित होना? तो ये क्वेश्चन सतर्कता बराबर अर्ध जागृत बराबर भ्रांता भ्रांत मानव इक्वल टू अवधारणा बोध के आधार पर चित्त या वृत्ति तंत्रित होना, तो ये Rakesh Gupta जी का पॉइंट है। तो ये जो लिखा गया है उसके अनुसार यदि हम देखेंगे तो ऐसे ही बनता है, है ना।
बुद्धि की जागृति की स्थितियाँ कई है तो बुद्धि का अल्प विकसित, अर्ध विकसित विकसित तथा पूर्ण विकसित। तो जो लिखित है उसके आधार पर जाएँगे तो इन स्थितियों का पहले ज्ञान होगा, उसके बाद उसका प्रमाण होगा। बहुत सीधी सी बात है ना, नहीं तो अवधारणा में यदि मानवीयता समझ में नहीं आ रहा है तो क्या आ रहा है? जैसे यदि हम ये क्वेश्चन करेंगे कि साक्षात्कार में क्या वस्तु आएगा, यथार्थता, वास्तविकता, सत्यता आएगा या स्वभाव धर्म संबंधी वस्तु रहेगा तो स्वभाव धर्म संबंधी वस्तु का मतलब ही है कि विकसित चेतना का ज्ञान होना, है ना? क्योंकि यदि साक्षात्कार हुआ और ज्ञान के स्तर पर हम वहीं खड़े हैं जहाँ पहले खड़े थे तो साक्षात्कार हुआ किस वस्तु का? तो अनुभव के ही वस्तु का अंततः साक्षात्कार होना पड़ेगा ना। मानवीयतापूर्ण आचरण का ही साक्षात्कार और अवधारणा होना पड़ेगा। तो मानवीयतापूर्ण आचरण का यदि साक्षात्कार और अवधारणा होता है तो साक्षात्कार चित्त के स्थिति क्रिया में हुआ तथा उसकी जो अवधारणा बनी वो बुद्धि के स्थिति क्रिया में ही बनना पड़ेगा, दूसरा कोई जगह है नहीं बुद्धि में। एक परावर्तन क्रिया है, प्रत्यावर्तन क्रिया है। तो जो भी स्वीकृतियाँ हो रही है तो एक प्रकार से बुद्धि में आत्मविमुख विधि से जो भी बोध हो रहा है उसी का नाम अवधारणा है। ऐसा मैंने स्वीकारा है, क्योंकि ये वो एक क्षेत्र है जो कंटिन्यूसली इवॉल्विंग है, जैसे हम सब लोग जानते ही हैं, है ना। दसों वर्षों से साक्षात्कार बोध और अनुभव की बात हो रही है और इसमें कोई दिक्कत भी नहीं है, क्योंकि हज़ारों सालों से किसी को हवा भी नहीं था, तो हम दस पंद्रह वर्ष उसमें लगाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो बुद्धि के स्थिति क्रिया में जो स्वीकृति हुई उसके अनुसार परावर्तन क्रिया में उससे संबंधित, क्योंकि स्थिति क्रिया में कुछ हुआ तो गति क्रिया में कुछ होना अनिवार्य है, तो उससे संबंधित उससे अनुसार जीने की निष्ठा बनेगी ही बनेगी। बुद्धि में यदि संकल्प के क्षेत्र में निष्ठा बनती है तो उसका चिंतन पूर्वक चित्रण होना ही होगा, क्योंकि वो चित्त से परे बड़ी वस्तु है, है ना, जागृति से संबंधित वस्तु है, तो चित्त का उसके अनुसार इच्छा होना ही पड़ेगा। तो इच्छा होगा तो उसका तुलन पूर्वक मान मन द्वारा व्यवहार होगा ही होगा। So there is no way कि कोई वस्तु का ज्ञान हुआ और उसका आचरण नहीं हुआ, नहीं तो we will logically speaking there will be a contradiction कि स्थिति क्रिया हो रही है जीवन में, गति क्रिया नहीं हो रही है, है ना। ये हो सकता है कि किसी क्रिया में गति हो रहा है और उससे संबंधित स्थिति क्रिया नहीं है, बट स्थिति है तो उससे संबंधित गति होना आवश्यक है ही। और साक्षात्कार और अवधारणा दोनों ही चित्त तथा बुद्धि के स्थिति क्रिया में हो रहा है। जहाँ तक उसके नामकरण का बात है, तो मेरा ऐसा आज के दिन ये स्वीकृति बना है कि ये जो अर्ध जागृति की स्थिति है, अर्ध जागृति बुद्धि की अर्ध जागृति की स्थिति है, है ना। क्या अर्ध जागृत हुआ? बुद्धि अर्ध जागृत हुआ। बुद्धि की पूर्ण जागृति कब होगी? जब बुद्धि में आत्मबोध होगा, है ना। ये वो बुद्धि है जो यथार्थता वास्तविकता को स्वीकार लिया है, जीवन के अमरत्व को शायद स्वीकार लिया है, परंतु आत्मा के होने को तथा व्यापक वस्तु का बोध अभी इस बुद्धि को होना शेष है। जो आत्मबोध पूर्वक ही बुद्धि जागृत हुआ और आत्मा में अभी जागृति शेष, अब वो साथ में होता बाद में होता है, डिफरेंट इशू, परंतु आत्मा को फिर जब प्रत्यावर्तन होता है तब उस घटना को पूर्ण जागृति कह रहे हैं, है ना। इस विधि से क्या होता है कि अनुभव के बाद फिर पारी पारी से प्रमाणित होता है। मानव चेतना का जो डिस्टिंक्शन है या जो हम जो अभी पद प्रदान करने वाला मैं तो कोई होता नहीं हूँ, जो दर्शनकार ने जो पद प्रदान किया है मानव चेतना का, ये मानव चेतना का प्रमाण है, है ना, ये फिर अनुभव मूलक विधि से ही दिया गया है, है ना। But that doesn't mean that मेरे अनुसार उसके पहले कुछ भी नहीं होता, नहीं तो फिर जागृति क्रम नहीं है। फिर क्योंकि केवल हम लॉजिक ही करें, जस्ट टॉकिंग लॉजिकली, यदि जागृति क्रम नहीं है तो पाँच सूत्र में जागृति क्रम नहीं बनेगा। Then we'll have सहअस्तित्व विकास क्रम, विकास भ्रम फुल स्टॉप, जागृति फुल स्टॉप। भ्रम से सीधे जागृति है, जागृति क्रम नहीं है, फिर अध्ययन विधि नहीं है। पाँच सूत्र नहीं बनेंगे, चार ही बनेंगे, उसमें जागृति क्रम नहीं रहेगा। ऐसा लॉजिकली हम सोच सकते हैं, बट लाइक I said ये एक इवॉल्विंग एक वस्तु है, है ना। तो इस पर हम लोग मुझे लगता है विचार विमर्श करते रहेंगे और वही हेल्दी तरीका है भी अपने निष्कर्षों को, है ना, अनुमान के सीमा तक खुले रखना मुझे लगता है हम सभी के बौद्धिक हेल्थ के लिए अच्छी बात है। के ट्रांसफर का तात्पर्य क्या है, ये बात तो हो गई है ना। हमने किसी को बोध किया और उस वो हमने मतलब जागृत व्यक्ति, एक पूर्ण जागृत व्यक्ति, अनुभव संपन्न इकाई ने सामने वाले व्यक्ति के आवश्यकता, अध्ययन, पात्रता, योग्यता, क्षमता के अनुसार उनको वस्तु प्रदान की, उसके द्वारा उस व्यक्ति का अवधारणा हुआ, अवधारणा से उस व्यक्ति में संकल्प पूर्वक बोध पूर्वक अनुभव हुआ, तब हम कहेंगे कि अनुभव ट्रांसफर हुआ। उस अनुभव का दृष्टा जो प्रथम अनुभव मतलब जो गुरु है उसका तो दृष्टा वो व्यक्ति बने ही रहेंगे, परंतु वो परंपरा में प्रमाणित होने का मतलब है कि वो व्यक्ति किसी और को अवधारणा करा, ऐसा नहीं होता मेरे अनुसार, ऐसा लिखा भी नहीं है। तो we can only stick to what is written, है ना, और what is been said. And तो ये जो तीसरा व्यक्ति है उनसे यदि किसी को बोध हो तो वो व्यक्ति यदि अनुभव करता है तब पहले वाले व्यक्ति का अनुभव परंपरा में प्रमाणित हुआ। तो मेरा टॉट स्टूडेंट किसी और को टीच करके उसमें किसी अनुभव संपन्न जीवन में बनी रहती है, है ना, और ये प्रामाणिकता की क्रिया के रूप में है और ये अनुभव का ही परावर्तन क्रिया है, इसीलिए अनुभव के पहले क्रिया, इसीलिए अनुभव के पहले प्रमाण नहीं, ऐसा हम कह सकते हैं। We already over short time, तो हम आ, पूरा कर लेते हैं। ओ there it is, horrible.
अच्छा लाइट एक मिनट, लाइट गई, सॉरी, यहाँ एक के बाद एक व्यवधान। <laughs> तो दो ही दो ही शायद क्वेश्चन है। ज्ञान असीमित है तो सारा ज्ञान हम कैसे जान पाएँगे? ज्ञान असीमित है का मतलब व्यापक वस्तु असीमित है है ना? व्यापक वस्तु में रहते हुए जो संपूर्णता का ज्ञान होना है वो आत्मा के द्वारा हो सकता है। आत्मा अपने में भौतिक रूप में एक सीमित क्रिया है है ना? तो इसको ऐसा हमको समझना पड़ेगा। तर्क रूप, भाषा के रूप में वैसे ही बनता है, वस्तु के रूप में उसको भिन्न विधि से देख सकते हैं, है ना? तो ज्ञान असीम है, इसका मतलब नहीं है कि जानने की वस्तु स्वभाव धर्म के रूप में जो जानने वाली वस्तुएँ हैं वो सीमित है, उसी को मध्यस्थ दर्शन में लिखा है और इसी को इस अनुभव दर्शन में भी लिखा है। आगे आ, सारे वास्तविकताओं को जानने का मतलब क्या है? का मतलब है कि चारों अवस्थाओं, गुण, स्वभाव, धर्म। भैया ज्ञान तो जीवन में वृत्ति मन का दर्शक बन गया, इसको व्यवहारिक रूप में कैसे देखते हैं? तो वृत्ति मन का दर्शक बन गया व्यवहारिक रूप से मुझे लगता है ऐसे देख सकते हैं हम कि हमारे व्यवहार के प्रति हम हर समय सतर्क हैं, हम क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो <laughs> कायिक, वाचिक, मानसिक रूप से, है ना। तो वाचिक रूप से जैसे झूठ बोला तो वृत्ति को पता चलना चाहिए ना कि मन ने झूठ बोला है या मन द्वारा झूठ बोला गया है, है ना, या शरीर द्वारा कोई अपराध कृत्य हुआ है, है ना, या कोई गलती हो गई है। तो व्यवहार का दृष्टा जो है, मन द्वारा जो व्यवहार होता है उसका दृष्टा फाइनली फिर वृत्ति है, या वृत्ति उसका मूल्यांकन करता है। तो ये प्रिय प्रिय हिताहित लाभालाभ न्याय न्याय धर्माधर्म सत्यासत्य विधि से मन द्वारा व्यवहार का मूल्यांकन होना मुझे लगता है जागृति क्रम में जो है डेवलपमेंट का प्रथम सोपान है, है ना। इसी को जागृति विधि साधना भी कहा है, इसको इस रूप से समझ सकते हैं। इसके और व्याख्या में जाना अभी जरूरत महसूस नहीं हो रहा है, है ना। तो मन के जो भी क्रियाएँ हैं उसका दृष्टावृत्ति बन जाए, उसका हम अनेक अनेक एग्जाम्पल इस रूप से ले सकते हैं। तो मुझे लगता है यही अंतिम वाला वो था और कोई चीजें नहीं आई। तो काफी बार इस यहाँ के इसमें व्यवधान आता रहा, पर इसके लिए कोई दूसरा कोई उपाय, दूसरा चारा भी नहीं था। सीधे वेबकैम से शायद कम बैंडविड्थ में भी ये प्रस्तुत हो जाता है। तो ये अनुभव दर्शन हम लोग आज एक्स्ट्रा टू आवर्स एक्स्ट्रा ले लिए, तो आप लोग साथ में रहे और मुझे भी काफी अच्छा लगा, इसके लिए धन्यवाद। और जैसे मैंने पहले कहा कि एक सप्ताह का भी ब्रेक होगा। और शुभकामना। हरि हरि, नमस्ते।